हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका educator Kamlaksh Jha. 17th of September 2020 का Current Affairs का ये लेक्चर आप लोग देख रहे हैं। इस लेक्चर में हम लोग वेरियस सोर्सेज से news को कवर करते हैं, जैसे कि the Hindu, Indian Express, Times of India, Live Mint जैसे जो न्यूज़पेपर्स होते हैं उनकी news को कवर किया जाता है, pib की रिपोर्ट्स को डिस्कस करते हैं, राज्यसभा टेलीविजन में जो भी इंपॉर्टेंट news डिस्कशन डिबेट्स आती हैं उनको कवर करते हैं, प्लस वेरियस मैगजीन्स जैसे कि ईपीडब्ल्यू, डाउन टू अर्थ के भी आर्टिकल्स को डिस्कस करते हैं। इन शॉर्ट गाइस, अगर आपने इस लेक्चर को पूरा एंड तक देखा तो आपको किसी भी सोर्स से Current Affairs को प्रिपेयर करने की आवश्यकता नहीं होने वाली है। एंड आप में से जो भी स्टूडेंट civil services एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए मैंडेटरी है इस पूरे लेक्चर को एंड तक देखना। एंड गाइस, जिस प्रकार से civil services में हम लोग को जीएस पेपर 1, 2, 3, 4 देखने को मिलता है, तो यहां पर हम लोग उसी के अकॉर्डिंग news को भी कवर करते हैं। आप देख सकते हैं पेपर 1, पेपर 2 और ये पेपर 3 के कुछ टॉपिक्स हम लोग डिस्कस करेंगे। एंड यहां पर प्रीलिम्स और मेंस दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग news को डिस्कस करते हैं एंड इंग्लिश हिंदी दोनों में news कवर की जाती है। एंड चैनल का नाम current affairs by Kamlaksh Jha है। चेक कर लीजिए कि आपने चैनल को सब्सक्राइब किया है कि नहीं, अगर नहीं किया है तो कर लीजिएगा और बेल आइकन पे भी जरूर हिट कीजिएगा। सेम नाम से टेलीग्राम का भी एक चैनल है जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। एंड अगर आप चाहें तो मुझे फेसबुक पर मेरे नाम को सर्च करके मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। चलिए समय ना वेस्ट करते हुए फटाफट लेक्चर को शुरू कर लेते हैं। पेपर 1 से रिलेटेड जो पहली news हम लोग को देखने को मिल रही है, तो इसका नाम प्रोनाउंस करना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, बट फिर भी थोड़ी एक ट्रिक लगाई है, निगोहल वीएफ जर्ड एसएफ जॉर्डन। तो ये जो glacier हम लोग को देखने को मिल रहा है इसका ये नाम है, ये glacier का नाम है। अगर बाय चांस एग्जाम में ये आ जाता है तो ये मत समझना कि कुछ मिसप्रिंटिंग हो गई है, ये एक glacier का ही नाम है, ठीक है। तो याद रखना कभी-कभी ऐसे क्वेश्चन भी बन सकते हैं। तो ये glacier कहां पर है, तो ग्रीनलैंड पर ये glacier है। इसकी मैप में मैं आपको लोकेशन दिखाता हूं। पहले तो आपने यूएसए देखा ही हुआ है, कनाडा आपने देखा ही हुआ है। कनाडा के अगर आप नॉर्थ ईस्ट की तरफ जाएंगे देखेंगे थोड़ा सा तो आपको ये ग्रीनलैंड दिखाई देगा। वर्ल्ड मैप में भी देख लो तो ये ऊपर वाला जो एरिया है ये ग्रीनलैंड का हम लोग को नजर आ रहा है। और ग्रीनलैंड के ही आप नॉर्थ ईस्ट साइड में देखोगे तो यहां पर आपको glacier दिखाई देगा। ये glacier जो है अभी रिसेंटली news में इसलिए है, नॉर्थ ईस्ट ग्रीनलैंड पर ये glacier है। आर्कटिक का सबसे लार्जेस्ट आइस शेल्फ बताया जा रहा है, यानी कि सबसे बड़ा आइस शेल्फ है ये। और अभी टॉपिक news में इसलिए है क्योंकि इसका एक बड़ा टुकड़ा जो है वो इससे अलग हो गया, गिर गया है। और गिरने की वजह आप सभी लोग जानते हैं, climate change, temperature level increase हो रहा है, ग्लेशियर्स, आइस शीट्स जो ये हम लोग को देखने को मिलती हैं ये मेल्ट हो रही हैं। और कल भी हम लोगों ने इसके बारे में डिस्कस ऑलरेडी किया हुआ था कि टेम्परेचर लेवल इतना ज्यादा बढ़ता जा रहा है और काफी सारे साइंटिस्ट रिसर्चर्स के द्वारा ये तक कहा गया है कि क्वाइट पॉसिबल कि इतने जो बड़े-बड़े जो ग्लेशियर्स हैं, क्योंकि ये काफी साल पुराने हैं, इनके ऊपर कुछ रिसर्च वगैरह की नहीं गई है, तो इसके अंदर क्वाइट पॉसिबल कुछ माइक्रोब्स हो सकते हैं, कुछ वायरस हो सकते हैं, कुछ ऐसी चीजें हो सकती है जो कि एनवायरमेंट को नुकसान पहुंचाती है। जैसे कि कोरोना वायरस जो हम लोग को इतना घातक वायरस देखने को मिल रहा है, हो सकता है कि जब ये glacier मेल्ट हो तो इसके अंदर कुछ ऐसी चीजें हो जो कि एनवायरमेंट में रिलीज हो जाए, जिससे कि फैटेलिटी हम लोग को देखने को मिले, डेथ हम लोग को देखने को मिले, राइट। तो ये कुछ चीजें हैं, बट आपको मेनली यहां पर अभी ध्यान रखना है इसकी लोकेशन और ये इसका नाम, ठीक है। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक सिंपल सा, जिसके बारे में एक जानकारी आपको होनी चाहिए। नेक्स्ट टॉपिक में बात हो रही है Rogan Art के बारे में। क्वेश्चन ये बनेगा, Rogan Art, ये रोगन कला जो है वो कहाँ की है? याद रखिएगा गुजरात की ये कला है। बट अगर क्वेश्चन ये बन जाता है कि रोगन कला का ओरिजिन कहां पर हुआ है, तो आपको याद रखना है पर्शिया, पर्शिया में इसका ओरिजिन हुआ है। ये रोगन कला है, हैंड पेंटिंग क्लॉथ के ऊपर की जाती है। देखो आप, हाथ से पेंट किया जाता है कपड़े के ऊपर, हैंड पेंटिंग हम लोग को देखने को मिलती है। और अभी कोरोना वायरस के चलते ये जो पेंटिंग करते हैं जो लोग, उनके लाइवलीहुड को नुकसान पहुंचा है काफी ज्यादा, तो इसलिए ये टॉपिक news में था। बट हम लोग थोड़ी सी इस कला के बारे में, आर्ट के बारे में डिस्कस करेंगे, क्योंकि आर्ट एंड आर्किटेक्चर से रिलेटेड आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आपको एक चीज, दो चीज पता लग गई। एक तो गुजरात के अंदर है, गुजरात में कच्छ रीजन पे बताया जाता है कि पिछले 300 सालों से ये कला देखने को मिल रही है, और इस कला का जो ओरिजिन है वो पर्शिया में है। पर्शिया में ये कला की उत्पत्ति हम लोग को देखने को मिली थी, ओरिजिन हम लोग को देखने को मिला था, राइट। और काफी रेयर कला है ये, रेयर क्राफ्ट हम लोग को देखने को मिलती है। और बताया जाता है कि इकलौती मुस्लिम फैमिली के द्वारा ये प्रैक्टिस की जाती है। ये गुजरात के अंदर एक विलेज है, निरोना विलेज, निरोना गांव, वहां पर खत्रीज जो है वो इस कला को करते हैं, यानी कि वही स्पेशलाइज्ड है इस कला को करने के लिए, राइट। और रोगन की बात करें, टेक्सटाइल पेंटिंग है, कपड़े के ऊपर पेंटिंग की जाती है, इसमें रिच ब्राइट कलर पेंट किया जाता है। और कैस्टोर की अगर हम लोग बात करें, कैस्टोर को हम लोग अरंडी बोलते हैं, अरंडी के पत्ते के बारे में आपने सुना होगा, कैस्टोर ऑयल, तो उस ऑयल का उपयोग किया जाता है, काफी सारे नेचुरल कलर्स का उपयोग किया जाता है। इसमें जो मोटिव्स होते हैं, इस प्रकार के जो डिजाइन होते हैं वो डिजाइन होते हैं ज्योमेट्रिक फ्लावर्स के होते हैं, कुछ फूल वगैरह होते हैं ज्योमेट्रिक फूल के, पीकॉक होते हैं, ट्री ऑफ लाइफ हम लोग को देखने को मिलती है। और जो ये ट्री ऑफ लाइफ है, ये देखो आप, ये ट्री ऑफ लाइफ ये वाली है, तो ये जो डिजाइन है ये मोस्ट फेमस डिजाइन है इस रोगन पेंटिंग की। कभी कभी ये भी क्वेश्चन आएगा, आपसे पूछा जाएगा कि ट्री ऑफ लाइफ जो है वो किस आर्ट, किस कला से रिलेटेड है, एसोसिएटेड है, तो आपको रोगन पेंटिंग पता होना चाहिए या Rogan Art पता होना चाहिए। और इनकी जो कला वगैरह होती है वो ज्यादातर कच्छ रीजन के जो हिस्ट्री है या जो उनका फोक कल्चर है उससे एसोसिएटेड ये कला जो है वो बनाते हैं, यानी कि इस आ, कपड़े के ऊपर ये इस प्रकार की पेंटिंग करते हैं, राइट। तो ये पूरी चीजें हैं इससे रिलेटेड, और रोगन कला के बारे में इससे ज्यादा और कुछ आपसे एग्जामिनेशन में नहीं पूछा जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक में बात हो रही है Subramaniya Bharathiyar के बारे में, तो इनके बारे में हम लोग बात करेंगे। Subramaniya Bharathiyar, इनका जन्म 11 दिसंबर 1882 को हुआ था तमिलनाडु के एक गांव में, इट्टायापुरम गांव में हुआ था ये, तिरुनेलवेली में डिस्ट्रिक्ट है ये। ये एक पोएट थे, फ्रीडम फाइटर थे, सोशल रिफॉर्मर थे तमिलनाडु के। इनको महाकवि भरतियार के नाम से भी जाना जाता है। और इनके जो गाने हैं गाइस, उनके गानों गाने बेसिकली राष्ट्रवाद और स्वतंत्रता स्वतंत्रता के ऊपर है, फ्रीडम ऑफ इंडिया के ऊपर है। और इनके गानों के चलते काफी सारे मासेस जो हैं वो एकदम ज्यादा एक्टिव हो गए थे, यानी कि इनके गाने सुनकर वो इतने ज्यादा प्रोत्साहित प्रोत्साहित हो गए थे, मोटिवेशन उनके अंदर आ गया था कि उन्होंने जो है वो सक्सेसफुली तमिलनाडु के अंदर इंडिपेंडेंस मूवमेंट जो है वो जारी किया, क्योंकि रैली के दौरान इनके गाने वगैरह इस प्रकार से बजाए जाते थे कि लोग इतने ज्यादा मोटिवेट हो जाते थे कि वो रैली ज्वाइन करने लगते थे और इंडिया के इंडिपेंडेंस के लिए आगे बढ़ने लगते थे, योगदान देने लगते थे, राइट। इसके अलावा इनके लिटरेरी वर्क की बात करें, साहित्यिक रचनाएं की बात करें तो कन्नन पट्टू, नीलावम वन मिनम कट्रम, पंचाली सबटम, कुईल पट्टू, तो ये इनके कुछ साहित्यिक रचनाएं हैं और इन्होंने 1908 में पब्लिश की थी सुदेशा गीथंगल, तो ये भी इन्होंने पब्लिश करी थी। इसके अलावा मिड 1908 के समय पर इनकी एक ज्ञान रत्नम करके एक, एक यानी कि इंडिया का जो पॉलिटिकल वीकली हुआ करता था, राजनीतिक साप्ताहिक भारत जो हुआ करता था, तो यानी कि वीकली एक जर्नल हम लोग को देखने को मिलती थी, तो उस पर ये जो है वो उन्होंने सीरीज जो है वो उसकी शुरू करी थी। तो ये बेसिकली एक नॉवेल है इनकी, तो ये वाली चीज याद रखना, ये सब नाम वगैरह कभी कभी डायरेक्टली पूछ लिए जाते हैं। 1949 में ये पहले पोएट बन गए थे, जिनको पहले कवि बन गए थे, जिनके जो काम थे, जिनके जो कार्य थे, जिनके वर्क थे, उसको राज्य सरकार ने, स्टेट गवर्नमेंट ने राष्ट्रीयकरण किया था, नेशनलाइज किया था। और भारतीय एक सोशल रिफॉर्मर की तरह भी थे, ये कास्ट सिस्टम के अगेंस्ट थे। ये बोलते थे कि पूरे दुनिया भर में सिर्फ दो ही कास्ट थे, मेन और वुमेन, इसके अलावा और कुछ नहीं है। इन्होंने अपने खुद का जो सेक्रेड थ्रेड जो था, यानी कि वो जो आ, हम लोग बोलते हैं ना पवित्र धागा, जिसको जनेऊ के नाम से जानते हैं, जनेऊ, तो इन्होंने वो भी उतार दिया था। इसके अलावा उन्होंने कुछ शास्त्र की निंदा करी थी, कुछ शास्त्र के अंदर जो वुमेन को, जो महिलाओं को जो बदनाम किया गया था, उनको जो दर्जा नहीं दिया गया था, नीचे स्थल पर उनको रखा गया था, तो ऐसे कुछ शास्त्र थे, तो उसकी निंदा करी थी इन्होंने। ये इक्वालिटी के ऊपर बिलीव किया करते थे, इनकी बिलीव जो हुआ करती थी इक्वालिटी के ऊपर हुआ करती थी। ये क्रिटिसाइज करते थे ऐसे लोगों को जो लोग गीता और वेदास को मिक्स करते थे अपने पर्सनल थॉट्स के साथ, यानी कि काफी सारे लोग हैं उनकी पर्सनल थॉट्स उनको अपने बताने हैं, तो अपने यानी कि गीता और वेदास को इस प्रकार से वो मैनिपुलेट करते थे बताते हुए कि बदनाम, यानी कि अपने खुद के पर्सनल थॉट सामने रख रहे हैं बट बदनाम गीता और वेदास को कर रहे हैं। तो ऐसी ऐसी चीजों की ये काफी ज्यादा खिलाफ थे। तो ये कुछ चीजें हैं इनके बारे में जिसके बारे में एक बेसिक आपको आइडिया होना चाहिए, ठीक है। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक इनसे रिलेटेड, याद रखिएगा इनके बारे में, Subramaniya Bharathiyar के बारे में, ठीक है। अब Mekedatu project की यहां पर बात हो रही है। क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाएगा कि ये प्रोजेक्ट कहां पर लोकेटेड है, तो आपको लोकेशन इसकी पता होनी चाहिए कि ये कर्नाटका के अंदर प्रोजेक्ट है। ये प्रोजेक्ट अभी कंस्ट्रक्ट नहीं हुआ है, इसके कंस्ट्रक्शन पर अभी विवाद चल रहे हैं। विवाद किसके साथ चल रहे हैं? इसकी नेबरिंग स्टेट के साथ, तमिलनाडु के साथ। तो तमिलनाडु और कर्नाटक की बाउंड्री पे ये प्रोजेक्ट है, पहली चीज आपको पता होनी चाहिए। दूसरी चीज, ये प्रोजेक्ट जो है ये किस नदी के ऊपर बनाए, बनाए बनाने के ऊपर ये प्रपोजल है, तो ये कावेरी नदी के ऊपर ये प्रोजेक्ट बनाया जाएगा। हालांकि इस प्रोजेक्ट को ऑलरेडी कर्नाटका स्टेट गवर्नमेंट ने अप्रूव कर दिया था 2017 में ही, 9000 करोड़ रुपए का ये प्रोजेक्ट है। और बताया जा रहा है कि यूनियन वाटर रिसोर्स मिनिस्ट्री ने भी अप्रूवल दे दिया था।
बट इसको अप्रूवल नहीं मिला है ministry of environment forest and climate change से। दूसरी चीज, तमिलनाडु ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के पास चली गई है इस प्रोजेक्ट के अगेंस्ट, यानी कि इस प्रोजेक्ट को चैलेंज करने के लिए एक केस भी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के पास चल रहा है इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड, राइट। तो ये पूरी चीजें, और अभी ये टॉपिक news में इसलिए क्योंकि Karnataka state government central government के ऊपर प्रेशर क्रिएट कर रही है, जिसके चलते मेक, Mekedatu project के कंस्ट्रक्शन को अप्रूवल जल्द से जल्द मिल सके, जिससे कि पीने का पानी जो है वो पहुंचाया जा सके कर्नाटका के अंदर, स्पेशली बेंगलुरु के अंदर। बेंगलुरु, बेंगलुरु के अंदर पीने के पानी की समस्या काफी ज्यादा है, तो वहां पर पानी जो है वो प्रोवाइड कराने को लेकर ये पूरा प्रोजेक्ट है। तो अब देखो इसमें डिस्प्यूट क्या आया, इशू क्या आया, वो मैं आपको समझाता हूं। नॉर्मल सी बात है, यहां पर ये Mekedatu project के तहत ये रिजर्वायर क्रिएट कर रहे हैं। रिजर्वायर आप समझते हो जलाशय होता है, यानी कि एक ऐसा बड़ा टैंक जहां पर पानी स्टोर करके रखा जाता है, राइट। अब ये पानी आएगा कावेरी नदी का इसके अंदर, और कावेरी नदी का पानी अगर इसके अंदर आएगा तो तमिलनाडु को कम पानी मिलेगा। तो इसी को लेकर पूरा मुद्दा है और कुछ नहीं। सिंपल सी चीज आपको ये क्लियर रखनी है अपने माइंड में। तीन चार फिंगर टिप्स पे पॉइंट आपके होने चाहिए। पहला पॉइंट इसकी लोकेशन, दूसरा पॉइंट इशू चल रहा है, तीसरा पॉइंट किसके साथ इशू चल रहा है, चौथा पॉइंट केस जो है वो किसके ऊपर बेस्ड है, यानी कि केस की वजह क्या है। केस की वजह यही है कावेरी नदी का पानी तमिलनाडु को नहीं मिलेगा, इसलिए तमिलनाडु ने ऑब्जेक्शन उठाया हुआ है, राइट। और थोड़ी सी और हम लोग हालांकि बात करेंगे तो इसकी लोकेशन जो है वो कावेरी नदी से होकर गुजरती है। एग्जैक्टली इसकी लोकेशन याद रखने की आवश्यकता नहीं है, सिंपली आपको कर्नाटका पता होना चाहिए। बट फिर भी रामनगर डिस्ट्रिक्ट है और यहाँ पर कनकपुरा तालुक हम लोग को देखने को मिलती है, यहाँ पर ये लोकेटेड है। हालांकि ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको याद रखना, सिर्फ कर्नाटका याद रखो। और कर्नाटका चाह रहा है एक रिजर्वायर कि इस नदी के पास एक रिजर्वायर बन जाए मेकेदातु पे, जो कि बेंगलुरु की वाटर प्रॉब्लम जो है, पानी की समस्या जो है बेंगलुरु की, वो रिजॉल्व कर सके। और तमिलनाडु ने ऑब्जेक्शन ये उठाते हुए कहा है कि कर्नाटका ने एक तो इस प्रोजेक्ट के लिए पहले से परमिशन नहीं ली थी, दूसरी बात इसने दूसरा आर्ग्यूमेंट ये उठाया कि ये प्रोजेक्ट के तहत कावेरी नदी का जो पानी का फ्लो है वो बिगड़ जाएगा, तमिलनाडु तक जो है वो नहीं पहुंचेगा ढंग से, अफेक्ट होगा पानी का फ्लो, राइट, ये दूसरी वजह है। इसके अलावा तमिलनाडु का तीसरा आर्ग्यूमेंट ये इसने बोला है कि इस प्रोजेक्ट, ये जो प्रोजेक्ट तैयार होगा, जो ये जलाशय बनेगा, जो ये रिजर्वायर बनेगा, ये ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के और कावेरी ट्राइब्यूनल के डिसीजन को वॉयलेट करेगा, डिसीजन का उल्लंघन करेगा। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये नोट डाउन करके रखा हुआ है कि जो भी यानी कि यहाँ पर कावेरी बेसिन पर जितने भी स्टोरेज एरियाज हैं, रिजर्वायर जो हम लोग को देखने को मिलते हैं, तो वो ध्यान में रखना है कि ये जो पानी है वो तमिलनाडु तक पहुंचे। कि कर्नाटका को ये चीज ध्यान में रखनी है कि वो इंश्योर करे कि जो कावेरी नदी का, कावेरी बेसिन का जो पानी है वो तमिलनाडु को रिलीज होना चाहिए, स्पेशली जून से जनवरी के पीरियड में। तो अब यहां पर जब Mekedatu project के थ्रू रिजर्वायर बन जाएगा, तैयार हो जाएगा, तो ऑब्वियस सी बात है कि पानी का फ्लो तो अफेक्ट होगा ही होगा। तो यही पूरे आर्ग्यूमेंट्स इससे रिलेटेड हम लोग को देखने को मिल रहा है। इसके अलावा कावेरी नदी के बारे में कुछ बेसिक फैक्ट्स आपको पता होना चाहिए, जैसे कि ब्रह्मगिरी हिल्स ये कहां पर है, तो आपको पता होना चाहिए कर्नाटका में ये हम लोग को ब्रह्मगिरी हिल्स देखने को मिलती है, यहीं पर ही वेस्टर्न घाट्स में, साउथ वेस्टर्न कर्नाटका में है ये, ठीक है। तो याद रखना ब्रह्मगिरी हिल कहां पर है, कर्नाटका में, क्योंकि ये वाले क्वेश्चन ऐसे आते हैं।
इसके अलावा ये रिवर का बेसिन जो है वो तीन स्टेट्स को छूता है और एक यूनियन टेरिटरी को छूता है, एक तमिलनाडु, कर्नाटका, केरला और यूटी पुडुचेरी। तो यहां पर ये कावेरी नदी का बेसिन है पूरा, ठीक है। इसके अलावा कावेरी नदी की ट्रिब्यूटरीज कौन सी कौन सी है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्सर आते हैं, तो याद रखना हेमावती, लक्ष्मण तीर्थ, इसको थोड़ा करेक्ट कर लीजिए अभी के लिए, बाकी आपको जो पीडीएफ मिलेगी उसमें मैं करेक्ट कर दूंगा। ये लक्ष्मण तीर्थ है, इसका नाम दूसरी ट्रिब्यूटरी, कबानी तीसरी है, चौथी अमरावती, पांचवी नोइल और छठी भवानी नदी, ठीक है। तो ये ट्रिब्यूटरीज है कावेरी नदी की। और यहां पर एक हम लोग को फॉल्स भी देखने को मिलता है, वाटरफॉल। इस वाटरफॉल का नाम है होगेनकल, होगेनकल, होगेनकल वाटरफॉल, ठीक है। तो ये भी वाटरफॉल हम लोग को यहीं पर ही देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये वाली चीज आप लोग को याद रखनी है। इसके अलावा डैम जो है वो यहाँ पर मेट्टूर डैम है, मेट्टूर डैम, और ये डैम तमिलनाडु के अंदर इरिगेशन और हाइडल पावर जो है वो पहुंचाता है, यानी कि हाइडल पावर की व्यवस्था करवाता है और इरिगेशन पर्पस के लिए डैम जो है वो मेट्टूर डैम हम लोग को देखने को मिलता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो कि याद रखनी है, स्पेशली लोकेशन से रिलेटेड इसमें क्वेश्चंस बनते हैं। और ट्रिब्यूटरीज हमने देखी, कावेरी से रिलेटेड क्वेश्चन बनेंगे और Mekedatu project के बारे में जो इंपॉर्टेंट जो चीज थी जिससे रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे वो पूरी की पूरी अपन ने कवर कर लिया, ठीक है। अब नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, पेपर टू। पेपर टू में Enemy properties के बारे में यहां पर बात हो रही है, शत्रु संपत्ति के बारे में यहां पर बात हो रही है। तो यहां पर अपन को सिर्फ तीन चीजों के ऊपर ध्यान देना है। पहली चीज, Enemy प्रॉपर्टी की डेफिनेशन क्या होती है, सिंपल सी डेफिनेशन है। जो भी लोग चाइना के थे और पाकिस्तान के थे इंडिया के अंदर, जो अपनी संपत्तियों को छोड़कर चले गए, संपत्ति सिर्फ ये वाली संपत्ति नहीं होती प्रॉपर्टी, इसके अलावा इनकी मूवेबल प्रॉपर्टी भी होती है, हो सकता है कुछ स्टॉक्स हो, बॉन्ड्स हो, तो वो अगर जो छोड़ के गए यहाँ पर इंडिया के अंदर, तो उनको जो है वो ऐसी जो प्रॉपर्टीज होती है उनको Enemy प्रॉपर्टी कहा जाता है। तो चाइना और पाकिस्तान ये दो हमारी कंट्री एनिमी कंट्री है, तो इनके जो सिटीजन्स यानी कि जो पहले इंडिया में रहा करते थे या कुछ समय पर कुछ लोग इंडिया आए थे जिन्होंने प्रॉपर्टी खरीदी, फिर वो चले गए हमेशा के लिए और फिर वो लौट के उन्होंने इंडिया की तरफ नहीं देखा, तो ऐसी प्रॉपर्टी जो रखी हुई है वो Enemy प्रॉपर्टी कहलाती है। दूसरी चीज, इस प्रॉपर्टी की देखभाल कौन करते हैं? Central government. सेंट्रल गवर्नमेंट इस पूरी प्रॉपर्टीज की देखभाल करती है, दूसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट, इस जो प्रॉपर्टी एक्ट है, Enemy प्रॉपर्टी एक्ट, उसमें कुछ अमेंडमेंट हुए हैं, उसके अंदर क्या क्या चीजें नई इंक्लूड करी है वो मैं आपको थोड़ी देर से बताऊंगा, ठीक है। तो ये सिर्फ तीन चीजें इस टॉपिक से रिलेटेड आपको याद रखनी है। अभी ये टॉपिक news में इसलिए है क्योंकि इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल के जो मेंबर हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, इन्होंने सरकार से कहा है कि सरकार ये Enemy properties को बेच दें, जिनकी कीमत आज की रेट में लगभग एक लाख करोड़ रुपए बताई जा रही है। और अभी आज की रेट में वैसे ही हम लोग को कोरोना वायरस के चलते, इकोनॉमिक स्लो डाउन के चलते और ये जो लॉकडाउन वगैरह जो हुआ था उसके चलते काफी ज्यादा प्रेशर जो है वो इकोनॉमी के ऊपर बन गया है, इकोनॉमी डाउनफॉल की कैटेगरी में हम लोग को देखने को मिल रही है। तो पूरी सिचुएशन को सही करने के लिए ये प्रॉपर्टी बेची जा सकती है, तो इसका सुझाव जो है वो इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल के द्वारा जो है वो दिया गया है सरकार को। इसके अलावा Enemy, Enemy properties क्या होती हैं, तो ऐसी प्रॉपर्टी मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया जो कि पीछे छोड़कर गए थे वो लोग जिन लोगों ने पाकिस्तान और चाइना की सिटीजनशिप ले ली, या चाइना और पाकिस्तान के जो सिटीजन्स हैं तो उनकी ये प्रॉपर्टी थी जो आज की रेट में यहाँ पर हम लोग को देखने को मिलती है।
और ये ऐसी 9000 से ज्यादा प्रॉपर्टीज हैं पा-, पाकिस्तानी नेशनल्स की और चाइनीज की 126 प्रॉपर्टी कुछ यहाँ पर बताई जा रही है इंडिया के अंदर। और जिनमें से सबसे ज्यादा प्रॉपर्टी की अगर हम लोग बात करें तो पाकिस्तान के जो सिटीजन्स थे उनकी सबसे ज्यादा प्रॉपर्टी उत्तर प्रदेश के अंदर हम लोग को देखने को मिल रही है 4991, और सबसे ज्यादा है ये। और वेस्ट बंगाल के अंदर 2735 और दिल्ली के अंदर 487। ये सब याद रखने की जरूरत नहीं है फिगर, ठीक है, याद रखना उत्तर प्रदेश सबसे ज्यादा, उसके बाद वेस्ट बंगाल, फिर दिल्ली, ये तीन जगह पर ये पाकिस्तानी सिटीजन्स की प्रॉपर्टी हम लोग को देखने को मिलती है। और चाइनीज सिटीजन्स की प्रॉपर्टी जो है वो मेघालय में है, वेस्ट बंगाल के अंदर है और आसाम के अंदर है, ठीक है। तो ये वाली चीज याद रखनी है आपको, मेघालय में सबसे ज्यादा है। तो ये, ये प्रॉपर्टीज के बारे में हमने थोड़ी एक डेटा देखा इन जनरल। और ये प्रॉपर्टी की देखभाल कौन करते हैं, तो डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट 1962 के तहत डिफेंस ऑफ इंडिया रूल्स तैयार किया गया था, जिसके तहत गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है उन, उनको कहा गया था कि ये प्रॉपर्टी के कस्टोडियन होंगे, ये देखभाल करेंगे, या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट जो है ये प्रॉपर्टी की कस्टोडियन होंगी, देखभाल करेगी, ठीक है। तो ये चीज कही गई थी। इसके अलावा एक ताशकंद डिक्लेरेशन हम लोग को जनवरी टेंथ 1966 को देखने को मिला था, जिसमें एक क्लॉज जो था वो ये कह रहा था कि इंडिया और पाकिस्तान डिस्कस करें, दोनों कंट्री की जो प्रॉपर्टीज है एक दूसरी कंट्री के पास, यानी कि इंडिया के पास जो है वो पाकिस्तान की है, पाकिस्तान के पास इंडियन सिटीजन की है, क्योंकि पार्टीशन से पहले जो हम लोग को देखने को मिला था काफी सारे लोग जो पाकिस्तान के अंदर थे वो इंडिया शिफ्ट हो गए थे, अपना घर बार सब छोड़ के, और काफी सारे लोग इंडिया से पाकिस्तान शिफ्ट हो गए थे। तो इस प्रकार के मूवमेंट हम लोग को देखने को मिला था। तो उस भी जिन लोगों की जो भी संपत्ति थी तो ताशकंद डिक्लेरेशन में एक क्लॉज रख के कहा गया कि दोनों इंडिया पाकिस्तान डिस्कस करें और जिसकी जो संपत्ति है उसको वो रिटर्न करें, राइट, इस प्रकार की बात हुई। और फिर बट, बट ये हुआ कि 1971 पे ही ये चीज सामने आई कि पाकिस्तान ने जितनी भी ऐसी प्रॉपर्टीज थी उसको डिस्पोज कर दी, यानी कि बेच बाट डाला, उसका यूज कर लिया। तो ये वाली चीज हो गई थी। तो इसलिए फिर ये चीज जो है वो सहमति फिर आगे बढ़ी नहीं, क्योंकि पाकिस्तान ने ऑलरेडी डिस्पोज कर दी थी सभी प्रॉपर्टीज, और तो फिर जो है वो ये वाली चीज तो हो ही नहीं पाती फिर कि इंडिया अगर उनकी प्रॉपर्टी दे दे तो इंडियन सिटीजन्स को खुद की प्रॉपर्टी ना मिले तो ये तो अन्याय हो जाएगा ना इंडियन सिटीजन्स के साथ, राइट, कि पाकिस्तानी सिटीजन्स को अगर हम लोग ये वाली प्रॉपर्टी रिटर्न भी कर देते हैं, बट व्हाट अबाउट दोज की जिन जो इंडिया के अंदर है और जिनकी प्रॉपर्टी पाकिस्तान ने बेच दी है ऑलरेडी, तो उनको तो प्रॉपर्टी नहीं मिल रही ना, तो ये तो इंडियन सिटीजन्स के सेंटीमेंट्स को फिर हर्ट कर जाएगा। तो फिर इस चीज को कंटिन्यू नहीं किया गया, इसको ड्रॉप कर दिया फिर वहां पे। इसके अलावा इंडिया फिर कैसे Enemy property के साथ डील करता है, तो एक कानून है Enemy प्रॉपर्टी एक्ट जो कि लागू हुआ था 1968 में। इसके अंदर कुछ मूवेबल प्रॉपर्टीज भी हम लोग को देखने को मिलती है, जैसे कि अभी तो ये वाली जो प्रॉपर्टी है ये तो मूवेबल नहीं है, बट कुछ मूवेबल प्रॉपर्टी भी होती है हम लोग को देखने को मिलती है, जिसके बारे में मैंने आपको बताया था, कुछ स्टॉक्स होते हैं, बॉन्ड्स होते हैं, तो ये सब चीजें भी हैं, राइट। तो ऐसी प्रॉपर्टी भी है इसके अंदर। तो याद रखना कि इसके अंदर सिर्फ प्रॉपर्टी का मतलब सिर्फ वो आ, मकान और घर वगैरह या एक पर्टिकुलर प्लॉट वगैरह नहीं है, ठीक है, रेसिडेंशियल या कमर्शियल प्रॉपर्टी नहीं है।
इसके अलावा और भी काफी सारी चीजें इसमें आ जाती हैं, इंक्लूड हो जाती हैं। इसके अलावा एक और हम लोग को अमेंडमेंट देखने को मिला, enemy property amendment and validation act 2017। तो ये एक्ट जो था 1968 का, इसको अमेंड किया गया, राइट। और साथ ही साथ public premises eviction unauthorised occupants act 1971, तो ये दोनों को अमेंड करने के बाद एक नया कानून जो है वो आ गया। अब जो नया कानून जब आया, इसमें डेफिनेशन जो है वो एनिमी सब्जेक्ट और एनिमी फर्म की एक्सपेंड कर दी गई। अब ये क्यों कर दी गई, इसके पीछे का मैं आपको पहले कारण बताता हूं, तब जाकर आपको पूरी क्लियरिटी अच्छे से होगी। अब एक प्रॉपर्टी है, एक कोई प्रॉपर्टी है जो कि किसी पाकिस्तानी सिटीजन की थी, अब वो चले गए, ठीक है, इस प्रॉपर्टी को छोड़कर। बट इन, इन इस प्रॉपर्टी के, यानी कि जो लोग गए थे इसको छोड़कर पाकिस्तान, उनके कुछ रिश्तेदार अभी इंडिया में ही है और उन्होंने चूज किया था इंडियन सिटीजनशिप को, राइट। अब इन्होंने क्या किया, उसके बाद यहां पर कोर्ट में केस लगाना शुरू कर दिया, ये बोलते हुए कि यार ये हमारी प्रॉपर्टी है और हमारे जो वारिस थे वो चले गए छोड़कर, और अब ये प्रॉपर्टी का हक जो है वो हमें मिलना चाहिए, हम हैं इस प्रॉपर्टी के सक्सेसर। तो इस प्रकार के केसेस वगैरह चलने लगे। अब सरकार जो है वो ये वाली प्रॉपर्टी दे नहीं रही है किसी को भी। द रीजन बीइंग is कि ये प्रॉपर्टी के जो ओरिजिनल ओनर थे वो एनिमी थे, यानी कि वो एनिमी उनको माना गया क्योंकि वो जो है वो दूसरी कंट्री चले गए। तो और यहां पर लोग बाग जो है वो ऐसी प्रॉपर्टीज के ऊपर क्लेम कर रहे हैं, और ऐसे तमाम केसेस जो है वो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के पास जो है वो दायर होते गए कंटिन्यूअसली। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के पास, हाई कोर्ट के पास ऐसे काफी सारे केसेस लगते गए। फिर सरकार ने ये सोचा कि यार ये सब केसेस को रोकना है तो उसके लिए जो है वो ऑर्डिनेंसेस वगैरह लेकर आने पड़ेंगे। तो काफी इन्होंने ऑर्डिनेंसेस वगैरह लेकर आए। फिर उसके बाद जो है वो और भी चीजें जो है वो कंट्रोल करने के लिए इन्होंने क्या किया, ये कानून लेकर आ गए क्लियरली, यानी कि 2017 इसको अमेंड किया और इसमें बाकायदा चीजें जो मेंशन करी हैं, अब आपको पूरी चीज क्लियर होगी कि इसके अंदर जो चीजें डाली गई हैं, ऐड की गई हैं, वो ये है कि अगर कोई लीगल हम लोग को उत्तर उत्तराधिकारी देखने को जो मिलता है, यानी कि जो सक्सेसर जो होता है, एक व्यक्ति है उसका लीगल उत्तराधिकारी, जैसे कि मान के चलते कि मतलब एक कोई प्रॉपर्टी है, एक प्रॉपर्टी है एक फादर की, उसके बाद उस प्रॉपर्टी के ऊपर किसका हक होगा, उसके बेटे का हक होगा, राइट। तो जो भी सक्सेसर ऐसे होते हैं लीगल सक्सेसर, उनको भी जो है वो कहा जाएगा, भले ही वो इंडियन सिटीजन हो या फिर किसी दूसरी के दूसरी कंट्री के सिटीजन क्यों ना हो, उनको भी इसमें शामिल कर लिया गया, इंक्लूड कर लिया गया। यानी कि कोई भी ऐसी कंडीशन नहीं छोड़ी है जिसके तहत ये प्रॉपर्टी जो होगी वो किसी को मिल जाए। ये प्रॉपर्टीज का होल्ड जो होना चाहिए वो सिर्फ सरकार के पास ही होना चाहिए। इस चीज को सरकार ने इंश्योर करते हुए ये कानून जो है वो लेकर आ गई। इसके अलावा सक्सीडिंग फर्म जो भी होंगी, यानी कि मतलब एनिमी फर्म की सक्सीडिंग फर्म, जैसे एनिमी कंपनी है उसकी कोई सक्सीडिंग कंपनी आ गई, स्टैब्लिश हो गई, तो वो भी जो होगी, भले ही मतलब उस मान के चलो कि उसके अगर कोई मेंबर्स होंगे या पार्टनर्स होंगे, भले ही वो इंडियन सिटीजन हो या किस कोई भी किसी भी कंट्री की नेशनलिटी के हो, तो भी माना नहीं जाएगा, तो भी जो है वो Enemy property के अंदर ही इंक्लूड होंगे। तीसरी बात, Enemy property जो होगी वो कस्टोडियन की तरह ही जो है वो कंटिन्यू रहेगी, यानी कि उसका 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 अधिकार जो होगा वो पूरा कस्टोडियन के पास ही होगा, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट हम लोग को देखने को मिलती है। इवन एनिमी या एनिमी सब्जेक्ट या एनिमी फर्म अगर वो एनिमी को छोड़ भी देते हैं, यानी कि एनिमी अगर खुद एनिमी कंट्री की सिटीजनशिप जो है वो छोड़ भी देता है, या फिर उसकी डेथ हो जाती है, राइट, या फिर वाइंड अप कर लेता है वो अपना बिजनेस, या अपनी नेशनैलिटी को चेंज कर लेता है, दूसरी कंट्री पर जो है वो उसका सिटीजन बन जाता है या बन जाती है, और या फिर उसके जो खुद के वारिस जो हैं वो इंडियन सिटीजनशिप हासिल कर लेते हैं, या आ, या किसी और दूसरी कंट्री के सिटीजनशिप हासिल कर लेते हैं जो इंडिया की एनिमी कंट्री नहीं है, तो भी जो है वो यहाँ पर नहीं माना जाएगा, उनको प्रॉपर्टी नहीं दी जाएगी, ये प्रॉपर्टी पूरी गवर्नमेंट के कंट्रोल में ही रहेगी। तो मोटी मोटी बात कुल मिलाकर ये Enemy property का पूरा कंट्रोल जो है वो सरकार के हाथ में है। पहले कुछ कानून वगैरह नहीं थे, 1968 के अंदर कुछ ऐसे क्लॉज मेंशन नहीं थे जिसके चलते काफी सारे लोग कोर्ट में क्लेम कर रहे थे कि उनको ये प्रॉपर्टी चाहिए थी, राइट। तो अब सरकार ने क्लियरली जो है ये सब कानून लाकर 2017 का लाकर क्लियर कर दिया है कि ये प्रॉपर्टी जो होगी वो सिर्फ और सिर्फ सरकार के कंट्रोल में ही होगी, राइट, सरकार की ही प्रॉपर्टी होगी, राइट। तो ये वाली चीज है इस, इससे रिलेटेड। और पावर की अगर हम लोग बात करें इस प्रॉपर्टी को डिस्पोज करने की, यानी कि बेचने वगैरह की इसकी पावर किसके हाथ में है, तो पहले सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ अप्रूवल लेने के बाद जो कस्टोडियन है, जो कि खुद हम लोग को सेंट्रल गवर्नमेंट ही देखने को मिलती है, तो वो इस प्रॉपर्टी को जो है वो डिस्पोज कर सकती है, ठीक है। तो ये वाली चीज है, इससे रिलेटेड आप लोग को पूरी क्लियरिटी होनी चाहिए इस टॉपिक के बारे में। सिर्फ दो तीन चीजें बस याद रखनी, उससे ज्यादा याद रखने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। देखो इसमें एक चीज बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना, जो कंफ्यूजन आप में आएगा वो ये आएगा कि ये कस्टोडियन, देखो सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या किया है, एक अलग से एक डिपार्टमेंट बनाया हुआ है जो कि इस पूरी प्रॉपर्टीज की देखभाल करेगा, बट उस डिपार्टमेंट के का जो पूरा कंट्रोल है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में ही है। तो अल्टीमेट पावर जो ये प्रॉपर्टी को डिस्पोज करने की किसके हाथ में, सेंट्रल गवर्नमेंट गवर्नमेंट के हाथ में, राइट। बट अगर टेक्निकली हम लोग देखें तो एक इसने अलग से एक डिपार्टमेंट जो है वो इसके लिए बना के रखा हुआ है जो कि पूरा मैनेज करता है इन प्रॉपर्टीज को, जो कि इस कानून के तहत जो है वो बनाया गया, जिसके बारे में अभी अपन ने चर्चा करी थी। बट पूरी पावर्स आपको अपने माइंड में याद रखनी है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। सेंट्रल गवर्नमेंट जो चाहेगी इन प्रॉपर्टीज के साथ करना वही करेगी, क्योंकि मेन होल्ड जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है, ठीक है। तो ये वाली चीज है जिसके बारे में एक जनरल आपको जानकारी होनी चाहिए, आइडिया होना चाहिए। अब बात करेंगे किरण के बारे में। किरण क्या है? किरण एक Mental Health Rehabilitation Helpline हम लोग को देखने को मिल रही है। देखो ये हेल्पलाइन नंबर है, इस पे कॉल करके Mental Health Rehabilitation जो है वो की ये हेल्पलाइन है। इसका मतलब क्या हुआ कि जिसकी भी जिसको भी मानसिक स्वास्थ्य की प्रॉब्लम हम लोग को देखने को मिलती है, मेंटल इश्यूज जिसको हम जिसके अंदर हम लोग को देखने को मिलते हैं, जो डिप्रेशन की प्रॉब्लम से गुजर रहे होते हैं, तो ऐसे जो कुछ व्यक्ति हैं वो इन नंबर पर कॉल करके जो है वो उनको सुविधा मिल सकती है। तो इसको लेकर ये हेल्पलाइन आ गई है, 24/7 ये हेल्पलाइन है। किरण, जिसको अभी रिसेंटली लॉन्च किया है, किस मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है? Ministry of Social Justice and Empowerment के द्वारा लॉन्च किया गया है। ऑब्जेक्टिव ये है कि लोगों को सपोर्ट प्रोवाइड कराना, जिन लोगों को एंजाइटी के इश्यूज होते हैं, स्ट्रेस होता है, डिप्रेशन होता है, सुसाइडल थॉट्स आते हैं, और दूसरी जो भी मेंटल हेल्थ कंसर्न जिन लोगों को होती है, तो उन लोगों को जो है वो सहायता प्रोवाइड कराना। इसको कोऑर्डिनेट किया जाता है National Institute for the Empowerment of Person with Multiple Disabilities जो कि चेन्नई तमिलनाडु में है, और National Institute of Mental Health Rehabilitation जो कि सीहोर मध्य प्रदेश के अंदर है। और इसके अंदर क्या चीजें हैं, तो ये लोगों, लोग जो भी डिस्ट्रेस में होते हैं, यानी कि जो भी संकट में जो लोग होते हैं पेंडेमिक की सिचुएशन के कारण जिनकी, जिनको साइकोलॉजिकल इश्यूज हो गए, मेंटल हेल्थ इमरजेंसी जिनको आ रही है, क्योंकि पेंडेमिक के चलते आपको पता है कि ऑलरेडी सिचुएशन काफी खराब है, लोग इकोनॉमी से भी जो है वो मतलब आपको पता ही है कि जिन लोगों के पास इनकम नहीं आ पा रही, जो लोग जॉबलेस हो गए, तो ऑब्वियस ही बात है कि ये सब काफी सारे लोग इनमें से डिप्रेशन की स्टेट में हो गए। काफी सारे लोग घर में लॉकडाउन के कारण भी डिप्रेशन फील करने लगे थे, क्योंकि जो, क्योंकि ह्यूमन का नेचर क्या है, सोशल नेचर है, उसको बातचीत करना पसंद है, घूमना पसंद है लोगों के साथ, बट वो हो नहीं पाया, उसके कारण भी काफी सारे लोग जो है वो डिप्रेशन की स्टेट में आ गए। क्योंकि आप लोगों सिर्फ UPSC की तैयारी कर रहे हो, आपको पता है कि कमरे में बैठ के दिन दिन रात रात कैसे बितानी है, बट काफी सारे लोगों को नहीं पता ना, राइट। तो इसलिए तो ये बड़े इश्यूज हैं हमारी कंट्री के अंदर, तो इसको रिजॉल्व करने के लिए ये किरण हेल्पलाइन जो है वो शुरू की गई। और ये mental health rehabilitation service provide कराएगी। ऑब्जेक्टिव ये है कि अर्ली स्क्रीनिंग हो जाए, यानी कि जल्दी से जल्दी पता लग जाए कि पेशेंट्स को क्या इश्यूज हैं, राइट, यानी कि एक व्यक्ति को क्या इश्यूज है, मेंटल इश्यूज, और उसका तुरंत जो है वो इलाज किया जाए, उसको साइकोलॉजिकल सपोर्ट प्रोवाइड किया जाए, डिस्ट्रेस मैनेजमेंट हो, प्रमोट किया जाए पॉजिटिव बिहेवियर, और भी काफी सारी सर्विसेज इसमें इंक्लूडेड है। तेरह लैंग्वेजेस में ये सर्विसेज प्रोवाइड कराई किरण हेल्पलाइन। इसके अंदर 660 रिहेबिलिटेशन साइकोलॉजिस्ट हैं और क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हम लोग को देखने को मिलते हैं, और 668 साइकाइट्रिस्ट हैं वॉलंटियर के तौर पर। और हेल्पलाइन ऑपरेटर्स को स्पेशली उनको बताया, बताया जा चुका है, उनको ट्रेनिंग प्रॉपर तरीके से दी है कि जिस भी व्यक्ति का कॉल आए उस व्यक्ति से ना उनका नाम पूछा जाए, ना उनकी आइडेंटिफिकेशन डिटेल मांगी जाए, जिससे कि सामने वाला व्यक्ति कंफर्टेबली अपनी जो भी समस्या है वो शेयर कर सके इन हेल्पलाइन ऑपरेटर्स के साथ, जिसके चलते ये हेल्पलाइन ऑपरेटर्स उस व्यक्ति की मदद कर सकें, जिससे कि वो कोई गलत कदम, सुसाइडल या, या फिर ऐसा कदम जो है वो ना उठाए, राइट। तो ये वाली चीज है जिसके बारे में आपको एक जानकारी होनी चाहिए। ऐसा ही एक और इनिशिएटिव मनोदर्पण नाम का मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा पहले शुरू किया गया था, इसके बारे में अपन ने पढ़ा भी था। जुलाई के मंथ में हम लोगों ने इस टॉपिक को डिस्कस किया था, मनोदर्पण इनिशिएटिव को। इसमें ये साइकोसोशल सपोर्ट जो है और काउंसलिंग जो है वो स्टूडेंट्स को प्लस उनके फैमिली मेंबर्स जो है स्टूडेंट्स के, तो उनको प्रोवाइड कराने को लेकर ये इनिशिएटिव जो है वो शुरू किया गया था, मनोदर्पण, ठीक है। तो ये वाली चीज आप लोग को पता होनी चाहिए, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का ये इनिशिएटिव था। और किरण इनिशिएटिव किस पर्टिकुलर मिनिस्ट्री का इनिशिएटिव है? Ministry of Social Justice and Empowerment. तो ये वाली चीज प्रीलिम्स में आ जाती है, ठीक है, कभी कभी, तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। अब नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। अभी देखिए स्टैंडिंग कमेटी जो है गाइस, उनके टेन्योर को एक्सटेंड करने के ऊपर अभी चर्चाएं चल रही है। राज्यसभा सेक्रेटेरिएट जो है वो विचार कर रही है कि कुछ रूल्स को चेंज किया जाए।
Departmentally related standing committee DRSC का जो टेन्योर है उसको दो साल कर दिया जाए करंट एक साल से। आज की डेट में जो हमारी स्टैंडिंग कमेटी है उसका जो टेन्योर होता है वो वन ईयर का होता है, हर साल एक स्टैंडिंग कमेटी जो है वो बनती है, एस्टेब्लिश होती है, बट इसको एक साल से बढ़ाकर दो साल करने पर विचार हो रहा है। और ये इसलिए हो रहा है क्योंकि ज्यादा टाइम जो है वो मिल सके कमेटी को काम करने के लिए, ऑपरेट करने के लिए, और कोरोना वायरस के चलते इनके काफी सारे काम जो है ये कम कर नहीं पाए हैं और इनकम्प्लीट है इनकी काफी सारी रिपोर्ट्स वगैरह। तो और इन फ्यूचर भी कि एक कमेटी है उसको एटलीस्ट दो साल का टाइम तो मिलना ही चाहिए जिससे कि वो अपने पूरे प्रोजेक्ट को प्रॉपर तरीके से जो है वो फिनिश कर पाए। तो स्टैंडिंग कमेटी को लेकर है ये, याद रखना, एडहॉक कमेटी को लेकर नहीं है। टोटल हमारी जो पार्लियामेंट्री कमेटीज होती हैं दो प्रकार की होती हैं, एक स्टैंडिंग होती है और एक एडहॉक होती है, राइट। और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ये बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर इन कमिटीज के बारे में मेंशन्ड है। अगर क्वेश्चन आता है क्या इन कमिटीज, पार्लियामेंट्री कमिटीज के बारे में इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मेंशन्ड है, तो आप लिखेंगे हाँ, बट क्या इसके अंदर इनका टेन्योर क्या होगा, इनका कंपोजिशन यानी कि कितने मेंबर्स होंगे इसके, कितने यानी टेन्योर यानी कितने लंबे पीरियड की ये कमेटी होगी, इसके काम क्या होंगे, इसकी रोल्स रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या होगी, क्या ये सब मेंशन है? नहीं है। तो सिर्फ मेंशन है, बताया हुआ है कि पार्लियामेंट्री कमेटी होगी, बट कितने टेन्योर की होगी, क्या काम करेगी, वो कुछ भी यहां पर मेंशन नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, क्योंकि ऐसी ही चीजें प्रीलिम्स में आती हैं अक्सर। और दो प्रकार की कमेटी है, स्टैंडिंग और एडहॉक। स्टैंडिंग जो होती है परमानेंट नेचर की होती है, जिसका टेन्योर अभी एक साल का है, इसको बढ़ाकर दो साल पर विचार किया जा रहा है। और एडहॉक कमेटी के हम लोग बात करें, टेम्पररी नेचर की होती है, जैसे ही इसका टास्क कंप्लीट होता है ये कमेटी को बंद कर दिया जाता है, एडहॉक कमेटी को। इन कमिटीज के रोल्स क्या होते हैं, तो पार्लियामेंट जो है वो कंट्रोल कर सके, इन्फ्लुएंस कर सके एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर और निगरानी रख सके एग्जीक्यूटिव के ऊपर। साथ ही साथ ये लेजिस्लेचर जो है उनको असिस्ट करती है ये कमिटीज वगैरह। इस कमेटी में जो इंपॉर्टेंट चीज होती है वो ये होती है कि ये कमेटी एक्सपर्टीज प्रोवाइड कराती है, यानी कोई भी मुद्दा पार्लियामेंट के अंदर जब चलता है तो कोई भी मैटर है किसी भी चीज से रिलेटेड या किसी भी इशू से रिलेटेड, तो उस मैटर के बारे में पूरी डिटेल में जांच, और डिटेल में यानी कि इसमें साइंटिफिक मेजर्स को भी ध्यान में रखते हुए, वेरियस मेजर्स को ध्यान में रखते हुए जो जांच होती है, बाकायदा रिपोर्ट आती है, तो वो कमेटी के थ्रू आती है, राइट। क्योंकि जो जिस भी पर्टिकुलर इशू को लेकर जो कमेटी का गठन हुआ होता है तो वो कमेटी डिटेल में पूरी रिपोर्ट निकालती है, क्योंकि अपन ने पास्ट में भी काफी सारी कमेटीज के बारे में डिस्कस किया हुआ है। तो जब भी, भी अपन कमेटीज के बारे में डिस्कस करते हैं, आपने नोटिस किया होगा वो कमेटी प्रॉपर डेटा देती है, राइट, जिससे कि रियलिटी जो है वो सिचुएशन की पता लग सके, जिससे कि जो भी कानून बने या जो भी फाइनल डिसीजन बने तो वो प्रॉपर होना चाहिए, उसमें कोई भी कमी नहीं होनी चाहिए। तो ये एक्सपर्टीज जो है वो प्रोवाइड कराती है, यानी कि एक्सपर्ट जो है वो किसी मैटर को लेकर एक्सपर्ट एडवाइस जो है वो कमेटी के तौर पर या एक्सपर्ट रिकमेंडेशन कमेटी के तौर पर हम लोग को देखने को मिलता है। तो ये इसकी रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तीसरी वाली मेन है, और ये है तो तीनों ही मेन, बट तीसरे के लिए मेनली ये कमेटी जो है वो स्टैब्लिश की जाती है, राइट। अब नेक्स्ट टॉपिक की बात करें, Ease of Doing Business की रैंकिंग की यहां पर बात हो रही है। Ease of Doing Business की रैंकिंग किसके द्वारा रिलीज की जाती है, तो आपको याद रखना है DPIIT, department for promotion of industry and internal trade. और ये किस मिनिस्ट्री के अंदर आती है? Ministry of commerce and industry. तो ये फोर्थ एडिशन है Ease of Doing Business का। ये state business reform action plan के ऊपर बेस्ड हम लोग को नजर आ रहा है, रिलीज हो गई है ये। टॉप हम लोग को जो परफॉर्मर देखने को मिल रहे हैं, सबसे टॉप पर आंध्र प्रदेश है, फिर उत्तर प्रदेश, फिर तेलंगाना, फिर मध्य प्रदेश, फिर झारखंड। वर्स्ट परफॉर्मिंग स्टेट है त्रिपुरा, सिक्किम और ओडिशा, राइट। तो ये चीज बताई जा रही है। और Ease of Doing Business के बारे में पहले भी अपन ने कई बार डिस्कस किया हुआ है। Ease of Doing Business का मतलब क्या है कि ये एक स्टेट के अंदर कितनी आसानी से एक बिजनेस एस्टैब्लिश हो सकता है, कितनी आसानी से, अ, कोई भी एक पर्टिकुलर बिजनेस को, अ, शुरू किया जा सकता है। वो आसानी का मतलब क्या होता है, उस बिजनेस को शुरू करने में कितना कम दिन लग रहा है, कितने कम पेपर वर्क्स लग रहे हैं, कितने कम रेगुलेशन के थ्रू जो है वो बिजनेस एस्टैब्लिश हो पा रहा है। तो ये सब चीजें जो है वो ध्यान में रखी जाती हैं। तो ये Ease of Doing Business यानी कोई भी बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए कितनी आसानी हो रही है, ब-, जो भी प्रोप्राइटर है या जो भी, अ, पार्टनर्स वगैरह हैं या जो भी है, राइट, बिजनेस एस्टैब्लिश करने के लिए। तो आप होपफुली आप ये समझ गए होंगे कि Ease of Doing Business exactly क्यों लाया जाता है और उसकी जो रैंकिंग होती है वो क्यों निकाली जाती है, जिससे कि हम लोग देख सकें कि कौन सी कौन सी स्टेट है जहां पर कितनी जल्दी बिजनेस एस्टैब्लिश हो सकता है। और ये एक हेल्दियर कंपटीशन के तौर पर भी हम लोग को नजर आता है कि स्टेट जो है वो अपने बीच में एक हेल्दी कंपटीशन जो है वो कंडक्ट करें, अ, जिससे के चलते कि अगर एक स्टेट की रैंकिंग, इसकी नेबरिंग स्टेट है, ठीक है, इसकी रैंकिंग अगर हाई जा रही है तो फिर हेल्दी कंपटीशन क्या होगा कि ये वाली स्टेट भी सोचेगी कि हम भी अपनी स्टेट के अंदर जो है वो बिजनेस को जल्दी जल्दी स्टैब्लिश करने के लिए, के लिए कुछ रिफॉर्म्स लाते हैं, कुछ रूल्स रेगुलेशन में चेंजेस लाते हैं, जिससे कि हमारी रैंकिंग अगले साल और आगे बढ़ जाए, ठीक है। तो ये एक हेल्दी कंपटीशन जो है वो, अ, क्रिएट करने के पर्पज से ये रैंकिंग सामने नजर आती है। ये ज्वाइंट इनिशिएटिव होता है DPIIT का और वर्ल्ड बैंक का, बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना। इसका ऑब्जेक्टिव ये होता है कि ओवरऑल बिजनेस का एनवायरनमेंट है स्टेट के अंदर उसको इंप्रूव किया जाए, तो ये वाली चीज है। और बिजनेस रिफॉर्म एक्शन प्लान है, ये लॉन्च किया गया था 2015 में। 2019 का जो प्लान है इसके अंदर 80 रिफॉर्म को लिस्ट किया गया है, एक सौ, one eighty seven reform action plan इसमें इंक्लूड किए गए हैं और 19 स्टेट डिपार्टमेंट के द्वारा ये इंप्लीमेंट किए जा रहे हैं। रिफॉर्म के अंदर 12 बिजनेस रेगुलेटरी एरियाज हैं जिसमें एक्सेस टू इंफॉर्मेशन ये चीज हम लोग को देखने को मिल रही है, single window system, labour environment, ऐसे जो एरियाज हैं इस पर ध्यान रखा गया कि, कि आसानी से जो है वो एक बिजनेस एस्टैब्लिश हो जाए, बिजनेस को एस्टैब्लिश करने के लिए उनको इंफॉर्मेशन मिल जाए, इस इंफॉर्मेशन मिलने में उनको कोई कमी ना हो, राइट, देरी ना लगे, आसानी से उनको इंफॉर्मेशन मिल जाए। एक सिंगल विंडो सिस्टम होना चाहिए जहां पर वो ऑपरेट कर प-, सक-, सके पूरी तरह से, यानी कि एक ही जगह पर ही उनका पूरा काम हो जाए, राइट। दूसरी बात, लेबर को से रिलेटेड भी कोई इश्यूज नहीं आने चाहिए, एनवायरमेंट से रिलेटेड भी कोई इशू नहीं आने चाहिए, तो ऐसे एरियाज पर फोकस किया गया है, ठीक है। और ऑब्जेक्टिव यही है कि, अ, कंपटीशन जो है वो हेल्दियर हम लोग को स्टेट्स के बीच में देखने को मिल सके। और जब भी, भी Ease of Doing Business की रैंकिंग इंक्रीज होती है हर एक स्टेट के अंदर, वहां पर इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट होने लगता है, क्योंकि काफी आसानी हो जाती है ना बिजनेस को स्टैब्लिश करने में। तो ये वाली बात है जिसके बारे में एक आपको जनरल आइडिया होना चाहिए। बात हो रही है United Nations Convention on International Settlement Agreements Resulting from Mediation.
मध्यस्थता से ये जो इंटरनेशनल सेटलमेंट्स वाले जो एग्रीमेंट है वो जो है वो मध्यस्थता के साथ जो है वो रिजॉल्व होंगे। यानी कि सेटलमेंट्स के एग्रीमेंट जो होते हैं उसको रिजॉल्व करने के ऊपर बेस्ड ये कन्वेंशन, यूनाइटेड नेशन का कन्वेंशन हम लोग को देखने को मिल रहा है। अभी भी क्लियर नहीं हुआ, मुझे पता है, इजी तरीके से मैं आपको समझाऊं तो ये एक कंट्री है, ये दूसरी कंट्री है। इस कंट्री के अंदर एक एमएनसी है कंपनी, वो इस कंट्री के अंदर इन्वेस्ट करती है। जैसे कि मान लेते हैं ये माइनिंग के ऊपर इन्वेस्टमेंट कर रही है, कौन सी माइनिंग, मान लेते हैं डायमंड की माइनिंग हो रही है, ठीक है, इस पर इन्वेस्टमेंट करती है। इनको सैटेलाइट डेटा के थ्रू पता लगा कि यहाँ पर इस क्षेत्र पर जो है वो इतना बड़ा क्षेत्र है, ठीक है। अब ये ये कंट्री के अंदर ये क्षेत्र है मान लो, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पर इस कंट्री के अंदर ये इतना बड़ा क्षेत्र है, तो इस क्षेत्र के अंदर सैटेलाइट के थ्रू पता लगा कि कहीं पर डायमंड है, ठीक है। अब यहाँ पर ये वाली कंपनी इंटरेस्टेड हुई कि चलो हम मिलकर जो है वो यहाँ पर डायमंड जो है वो निकालते हैं, खदान इसकी चालू करते हैं, माइनिंग करते हैं। तो अब ये कंपनी यहाँ पर आई, पूरा एग्रीमेंट हुआ बढ़िया से कि हाँ अब इसका जो भी प्रॉफिट होगा वो फिफ्टी फिफ्टी होगा या सिक्सटी फोर्टी जो भी होगा, पूरा सब कुछ बढ़िया चल रहा है। अब इन्होंने यहाँ पर काम करना शुरू कर दिया, किसने, ये वाली कंपनी ने, ठीक है, बाहर फॉरेन कंपनी जो है उसने यहाँ पर इस कंट्री के अंदर यहाँ काम करना शुरू कर दिया, क्या निकालने के लिए, डायमंड निकालने के लिए। अब बहुत यानी कि सालों लग गए डायमंड निकालने के लिए, बट जैसे ही जिस दिन डायमंड दिखा तो उस दिन उनके सालों की मेहनत सफल हुई, ठीक है। अब उनको होगा प्रॉफिट, क्योंकि सालों तक जो है वो इन्होंने खदान के ऊपर इतना पैसा बर्बाद किया, इस खदान जो है यानी खुदाई करने में माइनिंग पर्पस के लिए बहुत पैसा बर्बाद किया, बहुत मशीनरी लगाई, बहुत लेबर्स लगाए, बहुत पैसा बर्बाद किया इस एमएनसी ने। बट जैसे ही डायमंड दिखा वैसे ही इस कंट्री ने इस कंपनी को बोला चलो ठीक है अब हो गया तुम्हारा यहीं तक काम था, बाय बाय, अब हमारी हमारी कंट्री के रूल्स रेगुलेशन चेंज हो रहा है, अब हम जो है वो फॉरेन कंपनीज को जो है वो अलाउ नहीं कर सकते माइनिंग सेक्टर के अंदर, हमने जो है वो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट या इन्वॉल्वमेंट जो है वो फॉरेन कंपनीज का बंद कर दिया। अब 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 ऐसी हरकत जब होती है तब उस समय आप सोचो कि इस कंपनी ने इतनी मेहनत करी, इतना पैसा अपना बर्बाद किया, अपना टाइम बर्बाद किया, और जब उसके रिटर्न की बारी आई तब इस कंट्री ने उसको भगा दिया, तो ये तो घोटाला हो गया इस कंपनी के साथ, है ना। अब ये क्या कर सकते हैं, ये इंटरनेशनल फोरम में वगैरह में जाकर अपनी आवाज जो है वो रेज कर सकते हैं, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जा सकते हैं, बट फिर भी वहां पर पूरा निवारण हो नहीं पाता ये सब मामलों का, मुद्दों का। क्यों नहीं हो पाता? द रीजन बीइंग आप जानते हैं कि आईसीजे की भी अगर हम लोग बात करें तो उसके भी जो डिसीजन होते हैं, जजमेंट जो होते हैं, वो बाध्यकारी नहीं होते, राइट। तो इसीलिए बहुत प्रॉब्लम्स आती हैं ऐसी कंपनीज को इन्वेस्टमेंट करने के लिए। कोई, कोई भी फॉरेन कंपनी होती है अगर किसी कंट्री में इन्वेस्टमेंट करती है, उसको डर रहता है कि यार अगर कुछ घोटाला होता है इन फ्यूचर तो मुझे कौन सपोर्ट करेगा, या जो भी इशू होता है मैं यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर दूं, कल को कोई इस कंट्री के अंदर कोई भी रूल्स रेगुलेशन चेंज हुए और मैंने यहाँ पर लाखों करोड़ों रुपए इन्वेस्ट कर दिए और उसके बाद मुझे रिटर्न नहीं मिला तो फिर मेरा क्या होगा, राइट। इसके कारण से काफी ज्यादा इन्वेस्टमेंट जो होता है वो नहीं आता काफी सारी कंट्रीज वगैरह के अंदर, जो जिसके रिकॉर्ड इस प्रकार के होते हैं, जो इस प्रकार के घोटाले में इन्वॉल्व होती है। और वैसे भी जो दूसरी कंट्रीज होती हैं, जब लोग ऐसे घोटाले देख लेते हैं तो वो सोचते हैं कि अरे यार हम अगर किसी दूसरी कंट्री में इन्वेस्ट करेंगे और फिर से अगर उसकी कंट्री ने ऐसे ही कर दिया तो बाद में दिक्कत आ जाएगी हमें। तो ऐसी चीजें ना हो, जो ये कमर्शियल जो प्रोजेक्ट्स होते हैं इसमें कोई प्रॉब्लम्स ना आए इस प्रकार की, तो उनके लिए एक ऑल्टरनेट डिस्प्यूट मैकेनिज्म जो है वो शुरू किया है और वो इस कन्वेंशन के थ्रू है। ये Mediation, मध्यस्थता के साथ इस प्रकार के जो सेटलमेंट है वो रिजॉल्व करेंगे। यानी कि दो कंट्रीज जो होगी उनके बीच में अगर कोई भी इशू आता है, जैसे कि दो कंट्री, इस कंट्री के अगर कोई कंपनी ने यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया और कोई भी इशू आता है तो ये दोनों मिलकर जो है वो उस इशू को रिजॉल्व करेंगी, पक्की बात है, राइट। तो ये इसको लेकर ये पूरा कन्वेंशन है, उसको लेकर ये एग्रीमेंट है। होपफुली आपको पूरी चीज अब क्रिस्टल क्लियर हो गई। अब थ्योरी देख लेते हैं अपन। तो देखिए ये कन्वेंशन अभी लागू हो गया है 12 September 2020 को, तो इसलिए टॉपिक news में है। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने इस कन्वेंशन को अडॉप्ट किया था 20 दिसंबर 2018 को और सिग्नेचर के लिए ये ओपन हो गया था 7 अगस्त 2019 को सिंगापुर में। इसीलिए इसको सिंगापुर कन्वेंशन ऑन Mediation के नाम से भी जाना जाता है। तो याद रखना, सिंगापुर कन्वेंशन ऑन Mediation अगर क्वेश्चन आता है तो वो इसी इसी कन्वेंशन की बात हो रही होती है, ठीक है। और पहली ट्रीटी थी ये जो कि सिंगापुर के नाम से जो है वो रखी गई, क्योंकि सिंगापुर के अंदर ये ओपन हो गई थी सिग्नेचर के लिए, यानी कि कंट्रीज आकर यहाँ पर साइन कर सकती थी और इंडिया ने भी यहाँ पर आकर साइन किया था। इंडिया भी इसकी सिग्नेटरी बन गई थी, बट इंडिया ने इसको अब लागू कर लिया, तो इसलिए टॉपिक news में हम लोग को देखने को मिल रहा है। इस कन्वेंशन के की फीचर्स की अगर हम लोग बात करें, एप्लीकेबिलिटी की अगर हम लोग बात करें, किस लिए एप्लीकेबल होंगे, तो देखो जितने भी इंटरनेशनल कमर्शियल सेटलमेंट एग्रीमेंट्स होते हैं मध्यस्थता के थ्रू जो है वो अप्लाई किए जाएंगे। यानी वही चीज जो मैंने भी आपको बताई, जो भी कमर्शियल एग्रीमेंट, जो भी कमर्शियल प्रोजेक्ट्स जो दो कंट्रीज के बीच में जो भी कंपनीज इन्वेस्टमेंट करती हैं, तो वहां पर जो भी इशू आता है तो वो रिजॉल्व होगा यहाँ पर। और कब कब एप्लीकेबल नहीं होंगे, अगर उस पर्टिकुलर यानी कि जो भी मामला है, जो भी मुद्दा है, अगर वो किसी इंटरनेशनल कोर्ट में चल रहा होगा तो उस समय नहीं किए जाएंगे, या फिर आ, कोई जुडिशियल या आर्बिट्रल प्रोसीडिंग अगर उस मुद्दे की, उस सेम मैटर की चल रही होगी तो ये केसेस जो है वो हैंडल नहीं किए जाएंगे। यहां पर सिर्फ वही केसेस हैंडल किए जाएंगे जो कि फर्स्ट वाले हैं, यानी कि पहली बार जो है वो आए हैं। ऐसा नहीं है कि आप ऑलरेडी चार जगह केस लगा दिए फिर यहां पर भी सोच रहे हो कि यहां पर भी हेल्प मिल जाए, नहीं। अगर इश्यू होता है तो इस मैकेनिज्म के पास आइए और इस मैकेनिज्म पर जो है वो पूरी चीजें रिजॉल्व हो जाएंगी। तो ये वाली चीज है यहाँ पर। और ये उन ऐसे एग्रीमेंट पर भी अप्लाई नहीं होगा जो पर्सनल होंगे, फैमिली के होंगे या हाउस होल्ड पर्पस के लिए होंगे, या फिर कोई ऐसे सेटलमेंट नहीं होंगे, होने चाहिए जो कि फैमिली इनहेरिटेंस से रिलेटेड हो या एम्प्लॉयमेंट लॉ से रिलेटेड हो, तो ऐसे नहीं होने चाहिए। सिर्फ और सिर्फ कमर्शियल प्रोजेक्ट्स की ही यहां पर बात हुई है, ठीक है। और वो भी पर्सनल नहीं होने चाहिए, वो पब्लिक टाइप के प्रोजेक्ट होने चाहिए जिसका इन्वेस्टमेंट होना चाहिए, जैसे कि माइनिंग सेक्टर की जो मैंने भी आपको बात करी, इस प्रकार के प्रोजेक्ट्स। और जो भी कंट्री के अंदर जो कोर्ट्स वगैरह होती हैं तो उनसे बेसिकली अपेक्षा, एक्सपेक्टेशन की जाएगी कि वो पूरे मुद्दे को जो है वो जो इंटरनेशनल लॉ जो है, ये जो एग्रीमेंट है उसके अकॉर्डिंग जो है वो करें और पूरे मामले को जो है वो रिजॉल्व करें, राइट। तो ये चीज पर जो है वो फोकस किया जाएगा, यानी कि जिस जो भी कंट्री इस एग्रीमेंट को इस को लागू करती है तो उस कंट्री को ये चीज तो सुनिश्चित करनी पड़ेगी कि अगर कोई ऐसा मैटर आता है, ऐसा मुद्दा आता है, तो वो प्रॉपर तरीके से, निष्पक्ष तरीके से जो है वो रिजॉल्व हो, ठीक है। तो ये वाली चीज हम लोग को यहाँ पर देखने को मिल रही है और इसके अंदर पूरी कंडीशन, पूरे रूल्स, रेगुलेशन, प्रोसीजर को फॉलो करना चाहिए जो कि इस कन्वेंशन के अंदर लिखे हुए हैं। हालांकि पूरे कन्वेंशन के अंदर क्या रूल्स प्रोसीजर है वो आपको जानने की आवश्यकता नहीं, सिर्फ बेसिक आपको आइडिया रखना है कि ये इस प्रकार का एक एग्रीमेंट हम लोग को देखने को मिल रहा है, कन्वेंशन हम लोग को इंटरनेशनल लेवल का यूनाइटेड नेशन का देखने को मिल रहा है, राइट। इसमें 53 कंट्रीज ने इसको साइन कर लिया है, जिसमें इंडिया, चाइना, यूएसए भी इन्वॉल्व है। इंडिया जो है बताया जा रहा है कि जुलाई 2019 में इंडिया ने अप्रूवल दे दिया था सिग्नेचर का, तो ये वाली चीज यहाँ पर हम लोग को नजर आ रही है। इसके अलावा इंडिया के लिए क्या क्या बेनिफिट्स होंगे, तो इंडिया के अंदर इन्वेस्टर्स जो है वो बूस्ट हो जाएंगे, क्योंकि इन्वेस्टर्स के पास कॉन्फिडेंस मिल जाएगा इन्वेस्टर को कि अगर इंडिया में कोई भी फॉरेन कंट्री अगर इन्वेस्ट करती है तो उसको तो ये चीज उस, उसके लिए क्लियर हो जाएगी कि वहां पर कोई भी इशू अगर होता है तो उस कंट्री ने यानी कि इंडिया ने ये एग्रीमेंट को, एक ये कन्वेंशन को साइन किया हुआ है, तो उनके मामले को, उनके मुद्दे को जो है वो निष्पक्ष तरीके से रिजॉल्व किया जाएगा, सॉल्व किया जाएगा। और ये ऑल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन की प्रैक्टिस जो है वो हम लोग को इस प्रकार की देखने को मिल रही है, जिस पर इंडिया का कमिटमेंट है। तो ये फॉरेन इन्वेस्टर्स के लिए एक पॉजिटिव सिग्नल के तौर पर बताया जा रहा है। और इंडिया के अंदर बिजनेस और पूरे दुनिया भर में बिजनेस जो है उनको एक सर्टेनिटी मिल जाएगी क्रॉस बॉर्डर डिस्प्यूट्स की, कि अगर कोई भी क्रॉस बॉर्डर यानी कि इंटरनेशनल कोई डिस्प्यूट्स होते हैं तो वो प्रॉपर मध्यस्थता के थ्रू जो है वो रिजॉल्व होंगे, ठीक है, और इफेक्टिव तरीके से और निष्पक्ष तरीके से। तो ये वाली चीज जो है वो यहाँ पर बताई गई है, देखने को मिल रही है। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक इससे रिलेटेड। होपफुली आपको पूरी चीज क्रिस्टल क्लियर हो गई होगी। अब नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, पेपर थ्री का ये टॉपिक है।
गाइस, आने वाले समय में इस प्रकार के प्लेन्स में लोग यात्रा करने वाले हैं। ये फ्लाइंग वी एयरक्राफ्ट का डिजाइन हम लोग को देखने को मिल रहा है और इसकी सक्सेसफुल टेस्टिंग जो है वो ऑलरेडी की जा चुकी है। आने वाले समय में ये इस प्रकार के अब प्लेन्स हम लोग को देखने को मिलेंगे और ये फ्यूचरिस्टिक प्लेन्स बताए जा रहे हैं, फ्यूचरिस्टिक एयरक्राफ्ट बताए जा रहे हैं। इसमें ईंधन फ्यूल भी काफी कम लगेगा। एक कंप्यूटर कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग ये बताया गया है कि आज की रेट में जितना ईंधन, जितना फ्यूल लगता है प्लेन में एक डिस्टेंस को ट्रैवल करने के लिए, उसके कंपैरिजन में 20% कम ईंधन इस फ्लाइंग वी नाम के डिजाइन के एयरक्राफ्ट में हम लोग को देखने को मिलेगा। और इसका जो डिजाइन है गाइस वो इस प्रकार से तैयार किया गया है कि पैसेंजर्स इसके जो विंग होते हैं प्लेन्स के तो वहां पर बैठेंगे और साथ ही साथ इसका जो कैबिन होता है, पैसेंजर का कैबिन जो हम लोग को जनरली देखने को मिलता है, तो वो कैबिन को इस प्रकार से तैयार किया गया है कि इसके विंग, प्लेन का विंग, प्लेन का कैबिन और प्लेन का जो कार्गो जहां पर सामान रखे जाते हैं और जहां पर प्लेन का फ्यूल होता है, ईंधन होता है, वो सभी चीज एक ही साथ जो है वो कर दी गई है। और इसमें ज्यादा यात्री जो है वो ट्रैवल कर सकेंगे। जैसे कि आप देख ही सकते हैं कि स्पेस भी इसमें काफी ज्यादा होने वाली है। तो ये फ्यूचर के प्लेन्स कुछ इस प्रकार के नजर आएंगे। और इसका जो ओरिजिनल प्लान था इस प्रकार के प्लेन को तैयार करने का, तो फ्लाइंग वी एयरक्राफ्ट का डिजाइन जो था वो तैयार किया गया था बर्लिन के एक स्टूडेंट के द्वारा। एक टीयू बर्लिन के एक स्टूडेंट है जिनका नाम है जस्टस बेनार्ड, इनके द्वारा ये डिजाइन तैयार किया गया था। और फ्लाइंग वी प्रोजेक्ट को पहली बार प्रेजेंट किया गया था डच एयरलाइंस KLM की हंड्रेड एनिवर्सरी के अवसर पर, पहली बार ये देखने को मिला था। और डच एयरलाइंस KLM इस प्रोजेक्ट की पार्टनर है। इसके अलावा और भी काफी सारी एयरक्राफ्ट कंपनीज, एरोस्पेस कंपनीज वो भी इसकी पार्टनर्स है, जिनमें से हम लोग को एयरबस एक काफी फेमस कंपनी देखने को मिलती है, वो भी इस प्रोजेक्ट पर काम कर रही है। और आने वाले कुछ सालों के बाद ये वाले प्लेन जो है वो हम लोग को नजर आएंगे, देखने को मिलेंगे।
अब इस news की बात करें, फॉस्फीन की यहां पर बात हो रही है, फॉस्फीन या फॉस्फाइन, ठीक है। तो ये फॉस्फीन, फॉस्फाइन ये हम लोग को देखने को मिल रहा है और आप देख सकते हैं फोटो में, ये देखो, अब आपने कभी गैस चूल्हा ऑन किया है, चूल्हा गैस ऑन किया होगा तो गैस ऑन किया होगा तो ये फ्लेमेबल इस प्रकार की कभी-कभी ब्लू कलर की और व्हाइट कलर की इस प्रकार की लाइट नहीं आती है, लाइट नहीं बोलेंगे मतलब आग जो जलती है, राइट। तो वो इससे आप थोड़ा सा एक आइडिया लेना, जब भी आप रिवीजन करो तो ये फोटो देखो आप, तो आपको ये, ये या, याद आना चाहिए आपको कि मैंने क्या बोला था कि जैसे ही गैस ऑन करते हैं तो ऐसा कुछ हम लोग को दिखाई देता है। एग्जैक्टली ऐसा तो नहीं दिखता, बट वो ब्लू कलर की फ्लेम्स हम लोग को देखने को मिलती है। तो इसका मतलब आपको एक मोटे मोटे तौर पर आइडिया लग रहा होगा कि ये फॉस्फाइन जो है ये एक फ्लेमेबल हम लोग को देखने को मिलती है गैस है, यानी कि इसमें आग लग सकती है, राइट। तो ये धरती के अंदर होती है और ये किस फॉर्म में होती है, ऑर्गेनिक मैटर के ब्रेकडाउन फॉर्म में, यानी कि कार्बन फॉर्म में ये हम लोग को देखने को मिलती है। जो भी बॉडीज होती है डेड बॉडीज, उसका जो ब्रेकडाउन होता है तो उसके बाद फॉसिल फ्यूल्स बनते हैं। अब इस तरीके से चीजों को रिलेट करो, जमीन के अंदर हम लोग कोई डेड एंड डिकेड बॉडी को जब डालते हैं तब क्या बोलते हैं, ऑर्गेनिक मैटर का ब्रेकडाउन होता है, तब जाकर फॉसिल्स बनते हैं। तो ये उसी, उसी प्रोसेस के थ्रू जो है ये वाली गैस भी बनती है। और धरती पे ये गैस जो है वो सिर्फ और सिर्फ लिविंग ऑर्गेनिज्म से एसोसिएटेड है, सिर्फ लाइफ से ही ये गैस बन सकती है, चाहे वो ह्यूमन लाइफ की हो या माइक्रोब की हो, तो ये लाइफ से ही बनेगी गैस, ठीक है। और ये केमिकल वेपन्स की तरह भी इस गैस का उपयोग लिया, उपयोग किया गया था वर्ल्ड वॉर वन के दौरान। और फॉस्फाइन अभी भी मैन्युफैक्चर होती है एग्रीकल्चरल फ्यूमी, फ्यूमिगेंट के तौर पर। फ्यूमिगेंट यानी कि जो मतलब जो प्लांट्स वगैरह जो होते हैं, क्रॉप्स वगैरह होते हैं, उनसे जो कीड़े वगैरह, पेस्ट वगैरह जो होते हैं, उनको हटाने के लिए ये फ्यूमिगेंट्स का उपयोग किया जाता है। और सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री में भी इसका उपयोग होता है और साथ ही साथ मेथ लैब्स का ये बाय प्रोडक्ट के तौर पर हम लोग को ये गैस देखने को मिलती है। अब ये टॉपिक news में इसलिए क्योंकि वीनस पे ये गैस मिली है। अब इसका मतलब क्या हुआ, अभी मैंने आपको क्या बताया, ये गैस जो है, अभी आप चीजों को समझो, आपको पता है जब भी आप चीजों को पढ़ रहे हो तो आपका दिमाग जो है वो साथ ही साथ पढ़ते पढ़ते चलना भी चाहिए। अभी मैंने बोला वीनस पे ये गैस मिली तो आपके दिमाग में तुरंत आना चाहिए कि मैंने भी आपको बताया था कि ये गैस बनती कैसे है, सिर्फ और सिर्फ लिविंग बीइंग से, बीइंग के से, यानी कि जो भी लाइफ होगी उसी से ये गैस बनेगी, क्योंकि ऑर्गेनिक मैटर जो होते हैं जब वो ब्रेकडाउन होते हैं तभी ये लाइफ बनती है। वीनस पे गैस मिलने की अभी वो मिली है, रिपोर्ट आई है कि वीनस पे ये गैस है, तो इसका मतलब क्या हुआ, वीनस पे भी लाइफ का इंडिकेशन बताया जा रहा है।
और अब देखिएगा इस बहुत जोरों शोरों से हमारे जो साइंटिस्ट रिसर्चर है वो दूसरे ग्रह को ढूंढ रहे हैं कि कहीं पर लाइफ की संभावना मिल जाए। क्यों ढूंढ रहे हैं? क्योंकि धज्जियां उड़ा दी हम लोगों ने धरती की, और साइंटिस्ट रिसर्चर्स को अच्छे से पता है कि आने वाले समय में अगर स्थिति कंट्रोल नहीं हुई तो बहुत बुरी स्थिति हो जाएगी, राइट। यानी कि कुछ नहीं बचने वाला फिर आने वाले समय, मतलब मैं ये दो चार साल, बीस साल, पच्चीस साल नहीं बोल रहा हूँ, सौ, दो सौ, तीन सौ साल, राइट, ऐसी बात कर रहा हूं मैं कि अगर हमने कंट्रोल नहीं किया तो ज्यादा देर तक जो है वो सर्वाइवल नहीं हो पाएगा। क्योंकि अभी आप देख रहे हो कि स्पीसीज वगैरह बहुत तेजी से जो है वो मरते जा रहे हैं, एक्सटेंड होते जा रहे हैं, वाटर लेवल इंक्रीज होता जा रहा है, तो बहुत सारे इश्यूज हैं, इस प्रकार के वायरस आ रहे हैं, राइट। तो साइंटिस्ट रिसर्चर बहुत अच्छे से जानते हैं and they are searching another planet कि कहीं पर वो स्टैब्लिश हो जाए अब धीरे से, कि या फिर हम लोग कुछ शुरू करें ऐसा प्रोजेक्ट, और ये चल रहा है अंदर ही अंदर इस प्रकार की चीजें चल रही है। क्योंकि जब आप चीजों को पढ़ते हो, ऑब्जर्व करते हो, तो आपको एक फोरविजन लगाना है कि साइंटिस्ट रिसर्चर क्या कर रहे होंगे आज की डेट में ये सब देखकर। क्योंकि भाई हम लोग एक तरफ तो हम लोग को चीजों को सॉल्व करना है, बट अगर सॉल्व नहीं हुई फिर क्या, तो उसके भी हम लोग को ऑप्शंस ढूंढने पड़ेंगे ना। तो इस तरीके से एक एज एन मतलब आईएएस की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो ऐसा आपका दिमाग चलना चाहिए, ठीक है। चलो एनीवेज फॉस्फाइन से रिलेटेड होपफुली आपको पूरी चीज क्लियर होगी होगी। अब इस टॉपिक की बात करें, ये एक ड्राफ्ट है और मैंने हमेशा आपसे बोला है कि कोई भी जब ड्राफ्ट होता है तो उसको हम लोग सीरियसली देखते नहीं है, बट हाँ एक इन शॉर्ट आपको चीजें इस ड्राफ्ट से रिलेटेड पता होनी चाहिए। तो इस पर हम लोग ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। ड्राफ्ट है, ड्राफ्ट कभी भी चेंज होते हैं और एक अक्टूबर तक जो है वो नीति आयोग ने अभी मतलब लोगों से बोला है कि इस चीज को लेकर, यानी कि इस data empowerment and protection architecture को लेकर अपने कमेंट्स दें, तो आगे चल के इसमें कुछ चेंजेस भी आ सकते हैं। तो सिंपल सी बात, पहली चीज तो ये याद रखना बस, मतलब इन शॉर्ट तरीके से, क्योंकि इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन अभी नहीं बनने वाला आप लोगों के लिए, क्योंकि ये एक ड्राफ्ट है। जब ये फाइनलाइज हो जाएगा तब क्वेश्चन बनेगा, तब अपन अच्छे से इसके बारे में बात करेंगे, राइट। जो जब जो जिस चीज के लिए इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि कई बार स्टूडेंट बोलते हैं कि सर आप बोलते हो ड्राफ्ट इंपॉर्टेंट नहीं होता, क्यों नहीं होता? उसकी वजह है ड्राफ्ट चेंज हो जाते हैं, राइट। क्योंकि और कोई भी चीज अगर चेंजेबल नेचर की होती है, लॉजिक लगाओ, कोई भी चीज अगर दो महीने बाद चेंज हो जाएगी तो वो UPSC आपसे क्यों पूछेगी? क्योंकि UPSC जो भी आप आंसर लिख रहे हो तो उसमें अगर फ्लक्चुएशन आएगा तो UPSC के क्वेश्चंस गलत होंगे ना, लोग जो है वो अपील कर देंगे कोर्ट वगैरह में क्वेश्चंस के अगेंस्ट, तो ये वाली चीज आ जाती है। तो चीजों को समझो लॉजिकली, जब इस एग्जाम की Prepration कर रहे हो तो लॉजिकल तरीके से, स्मार्ट तरीके से Prepration करोगे तब आपको फायदा मिलेगा। चलो एनीवेज आगे की बात करें तो ये डीईपीए जो हम लोग को देखने को मिल रहा है ये नीति आयोग का है, याद रखना। फोटो में क्या समझ में आ रहा है, एक व्यक्ति है और हमने बात करी डेटा प्रोटेक्शन की, कि एक व्यक्ति का, एक इंडिविजुअल का जो डेटा है वो शेयर किया जा सकता है और शेयर इस प्रकार से डेटा किया जाएगा कि कंट्रोल मैनर में हो, यानी कि डेटा का लीकेज ना हो किसी भी तरीके से, जब चाहे ये व्यक्ति जो है वो डेटा को शेयर करने से रोक सकते हैं। दूसरी बात, यहां पर जो डेटा प्रोवाइड किया जा रहा है, इस, ये जो डेटा होगा इसमें सामने वाले इंडिविजुअल की कोई पर्सनल ऐसी इंफॉर्मेशन नहीं होगी जिससे इसको कोई हानि हो, कोई नुकसान हो। और जो भी ये डेटा किसी को भी शेयर कर रहे हैं कंट्रोल मैनर में शेयर करेंगे, और अगर वो अपने, अपनी जो प्रोफाइल है यानी कि अपना जो भी डेटा है उसको अगर स्टॉप करना चाहते हैं तो इनके पास वाला ऑप्शन भी यहां पर अवेलेबल होगा। तो इस प्रकार का कुछ फीचर जो है वो लेकर आने वाली है नीति आयोग। इसको लेकर ये पूरी चीज हम लोग को देखने को मिल रही है। नीति आयोग ने ड्राफ्ट रिलीज किया है, फुल फॉर्म है data empowerment and protection architecture. ये किस चीज को प्रमोट कर रहा है? कंट्रोल डेटा शेयरिंग, यानी कि ग्रेटर कंट्रोल यूजर का होगा डेटा शेयरिंग के पर, यानी कि जो भी डेटा शेयर होगा उस पर जो यूजर है जिसका डेटा शेयर हो रहा है उसके, उसके डेटा के ऊपर उसका खुद का पूरा कंट्रोल होगा, राइट। और इसको इंप्लीमेंट किया जा रहा है आरबीआई के द्वारा, SEBI security exchange board of India के द्वारा, IRDAI insurance regulatory development authority of India और पीएफआरडीए के द्वारा, ये pension fund regulatory development authority और इसके अलावा मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा। तो ये, ये जो है बॉडीज ये इंप्लीमेंट कर रही है इस पूरे प्रोजेक्ट को। और साथ ही साथ बताया जा रहा है कि ये जो पर्सनल डेटा जो होता है उसका, उसका एक इंडिविजुअल के ऊपर पूरा कंट्रोल होगा और इसके ऊपर रेगुलेशंस भी होंगे, इंस्टीट्यूशंस वगैरह हम लोग को देखने को मिलेंगे, टेक्नोलॉजी डिजाइन वगैरह हम लोग को देखने को मिलेंगी जो कि ऑपरेट की जाएंगी, जिससे कि डेटा सिक्योर्ड रहे, सिक्योर तरीके से उसकी शेयरिंग हो और रिवोकेबल हो, यानी कि जब भी, भी सामने वाला व्यक्ति चाहे तब वो रिको-, रिवोक कर सकते हैं, वो अपनी डेटा को जो है वो स्टॉप कर सकते हैं और ऐसी चीज कर सकते हैं कि सामने वाली कंपनी फिर उसका डेटा जो है वो यूज ना कर पाए, राइट। तो कोई भी कंपनी सामने वाले का डेटा ना सेव कर पाएगी और जब भी, भी चाहे इंडिविजुअल वो अपने डेटा की शेयरिंग को स्टॉप कर सकते हैं। तो ये इतनी सब कुछ सिक्योर तरीके से चीजें सामने नजर आ रही है। और डिजाइन जो है वो इवॉल्वेबल है और एजाइल हम लोग को देखने को मिल रहा है, यानी कि काफी अच्छा फ्रेमवर्क, काफी अच्छा डिजाइन बनाया गया है जिसके चलते एक अच्छा डेटा गवर्नेंस जो है वो क्रिएट किया जा सकेगा और ये लोगों को एम्पावर करेगा कि लोग अपने डेटा को सिक्योरली जो है वो एक्सेस कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं थर्ड पार्टी इंस्टीट्यूशन को। और ये बेसिकली कंसेंट के ऊपर आधारित होगा, यानी कि जो भी डेटा प्रोवाइड किया जाएगा सामने वाले की सहमति के ऊपर बेस्ड ही ये डेटा जो है वो दिया जाएगा। तो ये वाली चीज यहाँ पर बताई जा रही है और इसका उपयोग किया जा सकता है इंडिविजुअल्स के द्वारा, एमएसएमई के द्वारा, और वो डिजिटल फुटप्रिंट्स का, का उपयोग कर सकते हैं, जिसके चलते ना ही सिर्फ उनको अफोर्डेबल लोन्स मिल सकता है एमएसएमई को, इंडिविजुअल्स को, बल्कि इंश्योरेंस, सेविंग और भी काफी सारे फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स भी उनको मिल सकेंगे, जो कि आप इस फोटो में देख सकते हैं कि एक ही, एक ही डेटा से वो वेरियस फैसिलिटीज जो है वो एक्सेस कर सकते हैं। उनको बार-बार जो है वो अपने डेटा शेयर करने की आवश्यकता नहीं है। एक सिंगल सिस्टम है जिस सिस्टम में जैसे ही वो अपनी सहमति देंगे उस सिस्टम का डेटा जो है वो जितनी भी हमारी रेगुलेटरी अथॉरिटीज या बॉडीज है उन तक शेयर हो जाएगा। इस, इस बीच में क्या होगा, कोई भी एक्स वाई जी पर्सन जो फ्रॉड्स वगैरह जो होते हैं वो बीच में यहां पर नहीं आ पाएंगे। अब इस चीज का मेन पर्पस यही है, आपने अगर इसका कंसेप्ट को समझना है, आपको सिर्फ यही समझना है कि ये जो इन्होंने ऐसा नेटवर्क क्रिएट किया हुआ है जो कि फ्रॉड्स को घुसने नहीं देगा। कैसे नहीं घुसने देगा? अब आप देखो बैंक्स जो है उसके ऊपर पूरा कंट्रोल किसके ऊपर है, आपको पता है आरबीआई, ठीक है। इंश्योरेंस बॉडी की बात करें तो उसके ऊपर हमने बात ही कर ली, ये पेंशन और आईआरडीआई और पीएफ आरडीए के बारे में, राइट, तो इनके ऊपर है। वेल्थ की बात करें तो रजिस्टर्ड म्यूचुअल फंड्स वगैरह हो जाते हैं, टेलीकॉम सेक्टर भी हम लोग को देखने को मिलता है, रजिस्टर्ड होती है, राइट, ये क्रेडिट हो गया, बैंक हो गई, तो ये पूरी जितनी भी चीजें किसकी है, सरकार की है। अब जो डेटा जो होगा उसका, उसकी जो शेयरिंग होगी उसकी एक्सेस किसके पास होगी, सरकार के पास होगी, और सामने वाला व्यक्ति जो है वो उस डेटा को जब ओके करेगा तो वो डेटा किसके पास जाएगा, सिर्फ सरकारी अथॉरिटीज के पास जाएगा, सरकारी बॉडीज के पास जाएगा। इस बीच में अगर कोई सामने वाली थर्ड पार्टी भी अगर आती, फ्रॉड की बात कर रहा हूं मैं, सामने वाला अगर कोई फ्रॉड भी आता है, डेटा मांगने की अगर कोशिश भी करता है, तो इन ये अपना डेटा अगर सामने वाले व्यक्ति को इस मोड के थ्रू देना भी चाहेंगे तो भी जाएगा नहीं, और सामने वाला व्यक्ति इस मोड के यानी कि सिस्टम से वो डेटा निकाल भी नहीं सकता। तो इतना सिक्योर्ड प्लेटफॉर्म ये क्रिएट किया जा रहा है। तो ये है इसकी कोर कंसेप्ट समझने वाली, राइट। इसमें और जो चीज आप अगर थ्योरी में पढ़ोगे तो जो चीज मैंने भी आपको ये फ्रॉड से रिलेटेड समझाई है वो आपको नहीं मिलने वाली, और यही चीज है जो कि मैं आपको प्रोवाइड कराता हूँ, राइट। क्योंकि काफी कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो थ्योरी में रिटर्न नहीं होती, जिसके कंसेप्ट क्लियर रखना बहुत जरूरी होता है, और कंसेप्ट जो होते हैं वो डेवलप करने के लिए आउट ऑफ द बॉक्स जाकर चीजों को समझनी पड़ती है, राइट। तो होपफुली अब आपके दिमाग में अच्छे से चीज आ गई होगी, बट ये वाला टॉपिक अपने लिए अभी के लिए काम का नहीं है, इससे रिलेटेड अभी एट प्रेजेंट तो क्वेश्चंस नहीं बनेंगे, बट इन फ्यूचर बनने की संभावना है, तो आपको एक आइडिया होना चाहिए इस टॉपिक के बारे में। और ग्रेटर फाइनेंशियल इंक्लूजन और इकोनॉमिक ग्रोथ में ये मदद करेगी। इसमें API based data sharing framework create किया जाएगा। एपीआई यानी कि application programming interface, right, API based ये डेटा शेयरिंग फ्रेमवर्क क्रिएट किया जाएगा, जो मैंने आपको बताया सिक्योर तरीके से डेटा शेयर करने की जो प्रोसेस होगी वो लाया जाएगा। और नई नई फिनटेक एंटिटीज कंपनी जो है वो नए नए इनोवेशन जो है वो लेकर आएंगी। फिनटेक कंपनी यानी कि फाइनेंशियल टेक्नोलॉजीज कंपनीज बोला जाता है, जो बैंक्स वगैरह के अंदर जो हम लोग इंटरनेट बैंकिंग का उपयोग करते हैं, वेरियस बैंकिंग फैसिलिटीज का जो फाइनेंशियल सर्विसेज का जो जो ऑनलाइन उपयोग करते हैं, टेक्नोलॉजी का जो उपयोग करते हैं, वो ये फिनटेक कंपनीज ही बनाती हैं, ठीक है। ऐसी ये वाली चीज। और ये वाला जो पूरा आर्किटेक्चर है वो जो काफी महंगे और काफी बेकार से जो जिसमें हम लोग को देखने को मिलता है कि उतनी सिक्योरिटी नहीं होती है, तो उसको जो हम लोग डेटा के लिए यूज कर रहे हैं, ये सब फीचर्स को उपयोग कर रहे हैं, उसको बंद कर दिया जाएगा। हमारा खुद का ही ये डेटा सिक्योरिटी मॉडल हम लोग को देखने को मिलेगा, राइट। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक। नेक्स्ट टॉपिक की बात करें, इंडियन ब्रेन टेम्पलेट्स और ब्रेन एटलस ये डेवलप किए गए हैं N I M H A N S के द्वारा, निमहंस के द्वारा, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिल रही है। और न्यूरो साइंटिस्ट निमहंस के जो है, इन्होंने 500 से ज्यादा ब्रेन का स्कैन किया है इंडियन पेशेंट्स का, और पांच सेट्स इन्होंने क्रिएट किए हैं इंडियन ब्रेन टेम्पलेट्स के और ब्रेन एटलस के, और जिसमें पांच एज ग्रुप्स हैं जहां पर लेट चाइल्डहुड यानी कि छह साल से स्टार्ट हो रहे हैं और लेट एडल्टहुड यानी कि साठ साल, तो छह साल से लेकर साठ साल के ब्रेन्स जो है लोगों के, ब्रेन यानी कि दिमाग, तो उनका पूरा मैप जो है वो एटलस जो है वो क्रिएट किया गया है। इससे क्या-क्या फायदे होंगे? इससे ये फायदे होंगे गाइस कि हमारे यहाँ पर जो भी ब्रेन की जो स्टडी होती है प्रॉपर तरीके से वो बेहतरीन तरीके से कंडक्ट की जा सकेगी इंडियन ब्रेन्स की। अब मैं इंडियन ब्रेन इसलिए बोल रहा हूं, अब इस कंसेप्ट को भी समझ लेना। अभी तक जो भी हमारे जो न्यूरोलॉजिस्ट जो स्टडी करते आ रहे हैं वो मॉन्ट्रियल न्यूरोलॉजिस्ट इंडेक्स टेम्पलेट के ऊपर बेस्ड स्टडी कर रहा है, जो कि किसके ऊपर बेस्ड है? कॉकेशियन ब्रेन के ऊपर ये बेस्ड है। और कॉकेशियन ब्रेन जो है वो बहुत ही छोटे से एक सिटी है, उसकी आ, कुछ छोटी सी पॉपुलेशन से जो है वो लिया गया है, मात्र 152 हेल्दी ब्रेन के स्कैन किए गए थे, उसके आधार पर ये मैप बना दिया गया और एटलस बना दिया गया, जिससे कि साइंटिस्ट रिसर्चर्स ब्रेन की स्टडी करें और कंपेयर करें जो भी ब्रेन के अंदर जिसके भी, यानी कोई भी अगर किसी को न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स है, ब्रेन की कोई प्रॉब्लम है, मेंटल इश्यूज है, तो उसके ब्रेन में क्या चेंजेस आ रहे हैं, तो उसको जो है वो देख सकें इन, इन पर्टिकुलर रेप्लिकास के साथ या फिर इन एटलस के साथ, राइट, जिससे कि उनको आइडिया लग जाए कि कहां पर क्या इशू है और फिर वो उस इशू पर काम करने पर फोकस करें। तो ये वाली चीज होती है। बट अभी तक हम लोग किसका ब्रेन यूज कर रहे हैं? ये कॉकेशियन ब्रेन्स का उपयोग कर रहे हैं, इंडियन ब्रेन्स का उपयोग हम लोग नहीं कर रहे हैं, क्योंकि इंडियन ब्रेन्स ब्रेन्स का करेंगे तब जो इंडियंस है एग्जैक्टली उनके अंदर क्या प्रॉब्लम है वो बेटर तरीके से सामने आई। क्योंकि अब इसके पीछे कारण समझो आप, आपने देखा होगा इसकी अलग अलग जगह में रहने वाले लोगों की अलग अलग टाइप की बॉडी होती है, राइट। जैसे कलर की बात करें या उनकी हाइट हेल्थ की बात करें या वेरियस चीजों की बात करें। जैसे आप लोग जानते होंगे कि जो थोड़े से हायर एल्टीट्यूड रीजन पर जो लोग रहते हैं वो थोड़े हट्टे कट्टे टाइप के होते हैं। और सिंपल सी बात है, आप लोग को तो अभी तक ये आइडिया है ही, आप एनसीईआरटी वगैरह पढ़ ही रहे हो तो आपको पता है कि एक व्यक्ति, एक ह्यूमन बीइंग या फिर एक एनिमल, कोई भी लिविंग बीइंग, वो अपने एनवायरमेंट के अकॉर्डिंग एडजस्ट होता है और कुछ समय के बाद धीरे धीरे उनके एनवायरमेंट के अकॉर्डिंग उनकी बॉडी जो है वो अडेप्ट करती है, चीजों को, एनवायरमेंट को अडेप्ट करती है और वैसी उनकी बॉडी जो है वो होने लगती है। तो अलग अलग एरियाज पर जो रहने वाले जो लोग हैं उनका बॉडी स्ट्रक्चर, बॉडी जो है या फिर उनके इंटरनल ऑर्गन्स वगैरह है, उसमें थोड़े बहुत चेंजेस हम लोग को नजर आते हैं, राइट। तो ये वाली चीज है। अब देखो ह्यूमन बींग्स में तो एकदम से तो पूरे चेंजेस नजर आएंगे नहीं, ह्यूमन की तो पूछो नहीं वाली, राइट, भले कुछ भी हो जाए अभी, राइट। बट कलर वाइज, और सिर्फ कलर वाइज भी नहीं, अंदर इंटरनल ऑर्गन्स में भी बहुत सारी चीजें जो है वो अलग अलग टाइप की होती है, अलग अलग एरिया का अलग अलग एनवायरमेंट कंडीशन होता है, तो उसके अकॉर्डिंग धीरे धीरे बॉडी जो है भले ही एक्सटर्नली आपको जैसी दिखाई दे रही हो बट इंटरनली उसके अंदर कुछ चेंजेस हो सकते हैं, है ना। तो ऐसी चीजें इंडिया के अंदर स्पेशली जैसे इंटरनल ऑर्गन्स की बात करें, ब्रेन की अगर बात करें, तो इसकी स्टडी करने में बहुत ज्यादा मदद करेगी, क्योंकि हम लोग एक फॉरेन डेटा का उपयोग नहीं करेंगे, हमारा खुद का एक मैप है, हमारा खुद का एक डेटा जो है वो अभी न्यूरो न्यूरोलॉजिस्ट जो है निमहंस के इन, इनके द्वारा जो है वो बनाया गया है, क्रिएट किया गया, डेवलप किया गया है, राइट। तो ये इसका मेन ऑब्जेक्टिव है इस स्टडी का। और इंडिया जो है गाइस, इनके पास इंडियन ब्रेन्स को मेजर करने के लिए अब एक स्केल आ गया है, हम अपने इंडियन ब्रेन्स को मेजर कर सकते हैं, देख सकते हैं। और इसके बेनिफिट क्या होंगे, तो ये ज्यादा अच्छी रेफरेंसेस जो है वो प्रोवाइड कराएगा स्पेशली पेशेंट्स के अंदर, राइट। और उनके जो न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स होते हैं जैसे कि स्ट्रोक्स, ब्रेन ट्यूमर्स, डिमेंटिया, ये हेल्प करेगा काफी सारी इंफॉर्मेशन को निकालने में, राइट, यूजफुल इंफॉर्मेशन को निकालने में जिसकी आवश्यकता है। साइकोलॉजिकल फंक्शंस जो होते हैं ब्रेन्स के, उसके बारे में जानने की इंफॉर्मेशन जो है वो निकाली जाएगी, बेटर तरीके से अंडरस्टैंड किया जाएगा। और साइकेट्रिक इलनेस जो होती है जैसे कि ADHD, autism, mood disorder, ये कॉमन जो चीजें हम लोग को देखने को मिलती है, राइट, ब्रेन डिसऑर्डर वगैरह, तो इनको इनमें कैसे चेंजेस हो रहे हैं उसको बेहतरीन तरीके से डिटेक्ट करने में और पता करने में जो है वो काफी मददकारी होगा ये वाला स्केल और ये वाली, ये वाला मैप या ये वाला एटलस, राइट। और न्यू पॉपुलेशन और एज स्पेसिफिक इंडियन ब्रेन के जो टेम्पलेट्स हैं वो अब अलाउ करेंगे और बेहतरीन रिलायबल ट्रैकिंग ब्रेन डेवलपमेंट की, कि ब्रेन डेवलपमेंट की जो ट्रैकिंग हो रही है, जिस प्रकार से ब्रेन धीरे धीरे डेवलप कर रहा है उस, और इंडियन ब्रेन्स की यहाँ पर बात हो रही है कि इंडियंस के जो ब्रेन्स है वो किस प्रकार से डेवलप कर रहे हैं, क्या उनमें चेंजेस आ रहे हैं, तो इसको बेहतरीन तरीके से हम लोग एक ट्रैक कर पाएंगे, एक रिकॉर्ड उसका मेंटेन कर पाएंगे। जैसा कि ग्रोथ चार्ट में होता है, ग्रोथ चार्ट में एक बच्चे की हाइट और वेट को जो लिखा जाता है, मेजर किया जाता है, वैसे ही इंडियन ब्रेन जो है वो किस किस पीरियड में किस प्रकार से चेंजेस इसमें नजर आ रहा है, तो उसको भी एक बेहतरीन तरीके से ट्रैक किया जा सकेगा। तो ये एक अच्छी स्टडी है, एक अच्छी चीज हम लोग को इंडिया में देखने को मिल रही है इस प्रकार की। अब जो आपके सामने जो नेक्स्ट टॉपिक है, तो ये रिपीटेड टॉपिक है। मैं चाहूंगा कि पहले आप 7 September 2020 का ये वीडियो देखें। इसमें आपको merger of two black holes के बारे में, इंटरमीडिएट ब्लैक होल्स के बारे में ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है। और इस 7 सितंबर के वीडियो में 1 घंटा 3 मिनट 9 सेकंड पे अगर आप जाएंगे तो ये टॉपिक आपको मिल जाएगा। आपको कुछ नहीं करना है, यूट्यूब के सर्च कॉलम पे आपको सिर्फ डालना है 7 September 2020, उसके बाद ये मेरा नाम लिखा हुआ है, ये नाम डाल देना, जो भी सबसे पहला वीडियो आएगा वो यही वाला आएगा। और इस वीडियो के 1 घंटा 3 मिनट 9 सेकंड पे चले आना। और जिन स्टूडेंट्स के पास इसकी पीडीएफ आती है लेक्चर की, आपको सिर्फ यहां पर क्लिक करना है, आपके सामने वीडियो खुल जाएगा, राइट। और ये जो टॉपिक है मास ब्लैक होल से रिलेटेड है, ये अपडेटेड news है। इस अपडेट में आपको सिर्फ एक चीज याद रखनी है, जो पहले आप जाकर वो पूरा टॉपिक देख लो तो आपको समझ में आ जाएगा ये टॉपिक जो है वो किससे रिलेटेड है, क्योंकि अभी एक नया इंटरमीडिएट ब्लैक होल जो है वो पा, पाया गया है। और ये किसके थ्रू पाया गया है, लीगो के थ्रू पाया गया है। लीगो के बारे में हमने बात करी थी, laser interferometer gravitational wave observatory, जो कि दो यूएसए के अंदर है, एक इटली में है। और जो दो यूएसए के अंदर है उनमें से एक जो है वो इंडिया में भी लाने पर बात चल रही है। इंडिया ने प्रपोजल रखा है कि इंडिया के अंदर ये लीगो आ जाए, जिसके बारे में आपको वो 7 सितंबर के वीडियो में मिल जाएगा। यहां पर बस ये वाली चीज याद रखना कि ये जो सिग्नल जो आया है उसका नाम ये है G W one nine zero five two one, right. और पूरी चीज जो मैंने आपको उस समय एक्सप्लेन करी हुई थी वो पूरी की पूरी यहाँ पर लिखी हुई है एग्जैक्टली। दूसरी चीज आपको जो याद रखनी है, जैसे जैसे ये लीगो के बारे में भी हमने पढ़ा था, इसके अलावा हमने ग्रेविटेशनल वेव्स क्या होती है उसके बारे में भी उस टॉपिक में पढ़ा था। इसमें यहाँ पर आपको एक और चीज याद रखनी कि इंडिया का एक अम्ब्रेला इनिशिएटिव है इंडिगो, राइट। तो इंडिया जो पार्टनरशिप कर रही है लीगो साइंटिफिक कोलैबोरेशन के लिए, तो ये इंडिगो नाम के अम्ब्रेला इनिशिएटिव के अंडर कर रही है। तो इंडिगो आपको थोड़ा सा यहाँ पर याद रखना है, ठीक है। और ये इंडियन ग्रेविटेशनल वेव फिजिसिस्ट हम लोग को देखने को मिल रही है, ठीक है। तो ये वाली चीज है जिसके बारे में एक जनरल आइडिया होना चाहिए। और आज कोई होमवर्क नहीं है और आज ये अपना लास्ट टॉपिक था और मैंने आपको जो भी टॉपिक्स पढ़ाए अच्छे से दिमाग में क्लियर हो गए, बैठ गए हैं, तो लाइक का बटन हिट कर दीजिएगा। नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर आप मंथली पैकेज लेना चाहते हैं तो मंथली पैकेज आप ले सकते हैं, जहां पर आपको वेरियस फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाती है। डेली जो आप लेक्चर्स देखते हैं उसकी पीडीएफ आपको मिलती है। आप लोग को पता है कि ऑलरेडी Current Affairs एक वास्ट सब्जेक्ट है, डेली बेसिस पर आपके Current Affairs एड ऑन होते जाते हैं। तो आप अगर ये मंथली पैकेज लेते हैं तो आपको कोई भी नोट्स बनाने की आवश्यकता नहीं है। आपका काम होगा सिर्फ ध्यान से ये लेक्चर को देखना डेली, शाम को रात में सोने से पहले आपको इस लेक्चर की पीडीएफ मिल जाती है, यानी कि पीडीएफ तो सुबह मिल जाती है, बट आप लेक्चर देखने के बाद अपने ऑप्शनल कंप्लीट करो, अपने जनरल स्टडीज के टॉपिक कंप्लीट करो और दूसरे आंसर राइटिंग प्रैक्टिस, दूसरी चीजें करो जो कि प्रोडक्टिव रहे। क्योंकि अगर आप इसकी आंसर राइटिंग करोगे डेली बेसिस पर Current Affairs की, तो वो आपके लिए बिल्कुल बेनिफिशियल नहीं होने वाला, क्योंकि वो आपका बहुत ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग होगा। तो इसलिए थोड़ा स्मार्टली खेलो, जिस चीज में आपको टाइम लगाना चाहिए वो चीज लगाओ, क्योंकि इसकी जो कॉस्ट भी मैंने रखी है वो मिनिमम हंड्रेड रुपीज पर मंथ रखी है। यही चीज जानते हुए जिससे कि मेरे सभी स्टूडेंट जो है वो इस चीज को अफोर्ड कर सकें, राइट। और, और यहां पर आपको क्या क्या मिलता है, आपको डेली पीडीएफ लेक्चर्स की प्रोवाइड की जाती है, जिसको आप रिवाइज करो डेली, तो आपका पहला रिवीजन यही हो जाएगा। उसके बाद हफ्ते में के एंड में हर संडे आपको अगेन एक सिंगल पीडीएफ मिलती है जिसमें पूरे हफ्ते की कंपाइलेशन होता है, जैसे कि आप उस सिंगल पीडीएफ को ओपन करके पूरे हफ्ते का रिवाइज कर लो, तो आपका क्या हो गया, दूसरी बार रिवीजन हो गया। तीसरा रिवीजन आपका होगा मंथ के एंड में, मंथ जैसे ही महीना खत्म होता है उसके आखिरी दिन आपको एक सिंगल पीडीएफ मिलती है जिसमें पूरे महीने का एक सिंगल यानी कि पीडीएफ के थ्रू कंपाइलेशन होता है, पूरे महीने की news एक ही उसमें होती है, राइट। तो ये आपका तीसरी बार हो गया। और ये तीन अलग अलग फेज में इसलिए दिया जाता है कि आप रिवाइज करो, आप पढ़ो, आपको ये पुश दिया जाता है पढ़ने के लिए। और अगर आपने किसी एक टॉपिक को तीन बार पढ़ लिया तो आप ये मान के चलना कि आपने अपने पीछे पांच छह लाख लोगों को छोड़ दिया है, आपकी रैंक टॉप टेन थाउजेंड में आ चुकी है। टॉप टेन, टेन थाउजेंड में आपने अपना नाम जो है वो रजिस्टर करा लिया है UPSC के अंदर, और यही चीज चाहिए आपके मेंस में आपको बैठने के लिए। तो ये चीज गारंटीड है। अगर आप ये चीज करोगे, मेरे बताए गए जो भी मैं होमवर्क देता हूं, जब भी, भी देता हूं, उसको अगर आप फॉलो कर रहे हो, मेरे इंस्ट्रक्शंस को फॉलो कर रहे हो, तो एग्जाम निकलना गारंटीड है।
राइट। तो ये 3 बार आपका रिवीजन होता है। और इसके अलावा इतना ही नहीं, आपको एक प्रिंट फ्रेंडली पीडीएफ भी प्रोवाइड की जाती है जिसको आप प्रिंट आउट करा के अपने पास रख सकते हैं, राइट। उसकी हार्ड कॉपी जो है वो करवा सकते हैं। तो ये भी इसी पैकेज में इंक्लूडेड है। पैकेज की फीस रखी गई है मात्र 100 रुपीज पर मंथ। ये मिनिमम कॉस्ट है उन स्टूडेंट्स के लिए जो अफोर्ड नहीं कर सकते, और अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो आपको जो ठीक लगे आप चैनल के लिए अपने हिसाब से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। और आप चाहे तो दिसंबर तक एक साथ पीडीएफ भी ले सकते हैं, और जनवरी से जुलाई तक की 7 महीने की टोटल जो पीडीएफ है, टोटल 7 महीने की इंग्लिश हिंदी अलग-अलग में आपको मात्र 300 रुपए में प्रोवाइड की जा रही है, ठीक है। तो इसके बारे में पूरी डिटेल जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगी। इससे रिलेटेड एक वीडियो भी बना के रखा हुआ है, वो वीडियो भी आप देख सकते हैं और नीचे डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगा। और पेमेंट वगैरह कैसे करनी है तो उसकी भी पूरी इंफॉर्मेशन डिस्क्रिप्शन पे है, तो आप देख लीजिए। और अगर कोई भी डाउट आता है तो आप उससे पूछ लीजिएगा। कैसे पूछ सकते हैं, आप इस नंबर पर एसएमएस या फिर टेलीग्राम कीजिएगा, कॉल अटेंड नहीं किया जाएगा, राइट। या फिर आप मुझे फेसबुक पर भी मैसेज कर सकते हैं, और आप चाहें तो फेसबुक पर मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर नहीं किया है तो, बेल आइकन पे भी जरूर हिट कीजिएगा। टेलीग्राम का भी अपना एक चैनल है जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। अब हम लोग मिलेंगे कल, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.